हेलो स्टूडेंट्स, एक बार आपका फिर से स्वागत है o2ndigitaleducation channel पर। मैं आपका मैथ्स टीचर नवनीत देशवाल। देखिए यहाँ पे हम मैट्रिसेस को डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले हमने लेक्चर में, वीडियो में 3.1 एक्सरसाइज को डिस्कस किया था। अब देखिए उसके आगे हम ये कॉन्सेप्ट्स का वीडियो है, इसमें हम क्या देखेंगे, जो मैट्रिक्स के साथ जो ऑपरेशंस होते हैं उनको डिस्कस करेंगे। ऑपरेशंस को हम डिस्कस यहाँ पे करेंगे, operations on the matrices. Operation में क्या आएगा, जैसे आपका मैट्रिक्स को हम ऐड कैसे करेंगे, जैसे नंबर को ऐड करते हैं तो मैट्रिक्स को भी ऐड किया जाता है, तो उसको ऐड कैसे किया जाएगा, उसको हम सब्ट्रैक्ट कैसे करेंगे, किसी मैट्रिक्स में से किसी दूसरे मैट्रिक्स को कैसे माइनस करेंगे, और उसके बाद फिर हम मल्टीप्लाई करते हैं, तो जैसे नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं वैसे ही हम किसी मैट्रिक्स को किसी दूसरे मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, क्या कंडीशंस हैं, फिर उनका प्रॉपर्टीज़ है, तो उसके हम डिस्कस करेंगे। तो उस पर डिपेंड करेगी आपका एक्सरसाइज 3.2। अगर आपने इसको ढंग से सुन लिया, समझ लिया, अंडरस्टैंड कर लिया, तो आप 3.2 एक्सरसाइज को आसानी से कर लेंगे। तो यहाँ पे हम जो कॉन्सेप्ट के साथ साथ मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू उस कॉन्सेप्ट को आपके दिमाग में डालने की कोशिश करूँगा, तो आप यहाँ पे सुनेंगे उसको। <clears throat> तो देखिए हम यहाँ पे क्या करते हैं कि एक्सरसाइज के लिए हम बेसिक कॉन्सेप्ट को देखते हैं। तो देखिए बेसिक कॉन्सेप्ट हमारा क्या है वो देखिए यहाँ पे। देखिए ये चैप्टर आपका चल रहा है मैट्रिसेस, चैप्टर जो हमारा चल रहा है वो है मैट्रिसेस। ये चैप्टर नंबर 3 है, ठीक है। इसमें आज हम ऑपरेशंस देखेंगे मैट्रिक्स के, operations on matrices, on matrices. अब देखिए ऑपरेशन में क्या है, इसमें एडिशन है, मतलब कि मैट्रिक्स को जैसे नंबर नहीं होती हैं, जैसे टू प्लस थ्री किया तो फाइव आ गया, तो एडिशन यहाँ पे देखेंगे कि मैट्रिक्स को ऐड करेंगे तो क्या होगा। यहाँ पे हम सब्ट्रैक्शन या डिफरेंस देखेंगे कि एक मैट्रिक्स को किसी दूसरे मैट्रिक्स में से कैसे माइनस किया जाता है। और यहाँ पे एक चीज देखेंगे, किसी मैट्रिक्स को किसी नंबर से, मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई हम कैसे करेंगे किसी दूसरे नंबर से। तो multiplication, multiplication of a matrix by a scalar, by a scalar. Scalar मतलब यहाँ पे हम किसी नंबर से उसको मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे 2 से, माइनस टू से, इस तरीके से। और यहाँ पे नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे multiplication, multiplication of a matrix by another matrix. मतलब एक मैट्रिक्स को किसी दूसरे मैट्रिक्स से अगर हम मल्टीप्लाई करना चाहते हैं तो क्या होती है वो? हाँ होती है। और कैसे होगी, क्या रूल है, क्या कंडीशन है, इस चीज़ को हम डिस्कस करेंगे। तो ये चार बातें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आप ध्यान से वीडियो को देखते रहेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं एडिशन का। तो देखिए जब एडिशन की यहाँ पे बात होगी, पहला ऑपरेशन क्या है, दो मैट्रिक्स को हम ऐड कैसे करेंगे। तो देखिए ये यहाँ पे हमने लिखा ऑपरेशन, OPERATION ON MATRICES। तो अब देखिए यहाँ पे ऑपरेशन में पहला है एडिशन। अब दो हमारे पास मैट्रिक्स हैं और हम उन्हें ऐड करना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए एक मैट्रिक्स ए है, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, आसानी से समझ आ जाएगा। मैंने एक मैट्रिक्स ए लिया, मान लीजिए वो लिया मैंने two four minus five three seven nine, right. और मैंने फिर दूसरा मैट्रिक्स लिया बी, वो मान लीजिए मैंने लिया two one zero three seven five. फिर मैंने एक और मैट्रिक्स लिया सी, सी मैंने मैट्रिक्स लिया minus one five three zero two seven, ये मैंने मैट्रिक्स लिया। ये तीन मैट्रिक्स आपके सामने है। तो देखिए अगर आप दो मैट्रिक्स को ऐड करना चाहते हैं, जैसे मान लो एक मैट्रिक्स ए है, एक मैट्रिक्स बी है, इनकी बात नहीं कर रहा हूं मैं ए बी की, मैंने खुद से ए बी लिया है। तो अगर ए और बी को ऐड करना है तो ये तभी पॉसिबल होगा, मतलब दो मैट्रिक्स का जो एडिशन है हम तभी कर सकते हैं जब उनका ऑर्डर सेम होगा। अगर ए और बी का ऑर्डर सेम है तो उनको ऐड किया जा सकता है, अगर उनका ऑर्डर सेम नहीं है तो फिर उनको ऐड हम नहीं कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए ए कोई मैट्रिक्स है, सपोज करते हैं ये ए आई जे, और ये मान लीजिए टू बाई थ्री ऑर्डर का मैट्रिक्स है, और बी एक मैट्रिक्स है, मान लीजिए वो बी आई जे मैंने ले लिया, उसका भी ऑर्डर टू बाई थ्री है, तो ये दोनों ऑर्डर क्या है, सेम है, क्योंकि ऑर्डर क्या है, row by column, row by column, तो इसकी जितनी रो है उसकी भी इतनी रो है, इसके जितने कॉलम है उसके भी इतने ही कॉलम है, तो यानी रो और कॉलम दोनों के मतलब कि बराबर होने चाहिए, यानी ऑर्डर सेम होना चाहिए। तो ये ऑर्डर इसके बराबर है, तो क्या होगा, इनको ए प्लस बी क्या होगा, पॉसिबल हो जाएगा। A plus B is possible. अब देखिए इसमें क्या है, ऐसा नहीं सोचना है। अब मान लीजिए चलो बी का ऑर्डर अगर ये आ जाए, सपोज करते हैं कि बी का ऑर्डर थ्री बाई टू आ जाए, तो आपको ये नहीं सोचना है कि टू बाई थ्री और थ्री बाई टू एक ही बात है, नहीं। देखिए इसमें क्या है, रो टू है, इसमें थ्री रो है, तो ये रो और रो सेम नहीं है, यानी ये ऑर्डर सेम नहीं है। ऐसा नहीं हम इसको ऐसे इधर से उधर लिख दो, लिख सकते हैं, ऐसा नहीं है। इसमें क्या है, पहले रो फिर कॉलम, तो ये फिक्स है। तो ये टू बाई थ्री और थ्री बाई टू ये दोनों चीजें सेम नहीं है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, ए प्लस बी पॉसिबल नहीं होगा। तो अब हम यही बात तो यहाँ पे लगाते हैं। तो यानी आप समझ, समझे इस बात को कि जब दो मैट्रिक्स को हम ऐड करने जा रहे हैं तो हम उनका पहले ऑर्डर चेक करेंगे। अगर वो ऑर्डर सेम है तो उनको ऐड किया जा सकता है, अगर ऑर्डर सेम नहीं है तो वो ऐड नहीं हो सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे ये मैट्रिक्स ए लिया तो इसका ऑर्डर देखेंगे, इसमें टू रो है और इसमें थ्री कॉलम है, तो its order is two by three. ये जो मैट्रिक्स है इसमें हम देखेंगे तो कितनी रो है, इसमें थ्री रो है और लेकिन इसमें कॉलम कितने हैं, दो इसमें कॉलम है। तो आप देखेंगे ए और बी का जो ऑर्डर है ये सेम नहीं है, तो हम ए और बी को प्लस यहाँ पे नहीं कर सकते। तो यहाँ पे क्या होगा, A plus B is not possible, वो पॉसिबल नहीं होगा, ए प्लस बी पॉसिबल नहीं हो सकता है। अब देखिए ए प्लस बी पॉसिबल नहीं हुआ, अब हम देखते हैं क्या ए प्लस सी पॉसिबल है। मान लीजिए मैं ए प्लस सी करना चाहता हूं, क्या किया जा सकता है? तो अब देखिए इसका ऑर्डर कितना है, टू बाई थ्री। अब सी का ऑर्डर देखेंगे तो वो भी टू बाई थ्री है, क्योंकि ए और सी दोनों का ऑर्डर क्या है, सेम है। तो ए प्लस सी क्या है, इज पॉसिबल, क्योंकि इनका ऑर्डर दोनों का सेम है, इसलिए इनको प्लस किया जा सकता है। अब देखिए इसको क्यों प्लस नहीं कर सकते, जब हम प्लस करेंगे तो ऑर्डर इसलिए सेम होना जरूरी है कि हम, हमें ये पता होना चाहिए ना कि किस एलिमेंट, अब मान लो इसको टू को प्लस करना है तो हमें टू को कहाँ प्लस करना है, तो टू की पोजीशन क्या है, ए वन वन है, तो हम ए वन वन को कहाँ करेंगे प्लस। मान लो अगर बी के साथ करना चाहते हैं तो हमें ए वन वन को इसके साथ यहाँ प्लस करना होगा, क्योंकि इसका ये ए वन वन है, यानी ये ए वन वन की पोजीशन पर है। अच्छा, अब जब हम इसको ऐड करेंगे तो चलो आप इसको यहाँ ऐड कर देंगे, क्योंकि ये पोजीशन, इसकी पोजीशन क्या है, ये ए वन टू। अब यहाँ पे वन टू की पोजीशन पर कौन आ रहा है, थ्री, चलो ये ऐड हो जाएगा। लेकिन जब इसको ऐड करने जाएँगे आप तो ये क्या होगा, ए वन थ्री। अब वन थ्री टाइप का यहाँ पर कोई एलिमेंट नहीं है, तो ये हम किसके साथ ऐड कर पाएँगे, इसलिए क्या है ऑर्डर का सेम होना जरूरी है। तो ये समझे आप यहाँ से कि जब दो मैट्रिक्स को ऐड करना है तो उनका ऑर्डर सेम होना चाहिए। तो अब देखिए यहाँ पर ए प्लस बी जो था इस मैट्रिक्स में अगर हम देखेंगे, इन तीन मैट्रिक्स जो मैंने लिखे हैं, तो ए प्लस बी पॉसिबल नहीं हो रहा है, लेकिन यहाँ पे ए प्लस सी पॉसिबल हो रहा है। तो देखिए ए प्लस सी को अगर हम ऐड करेंगे तो ए ये हो गया, सी हो गया, इनको ऐड कर दिया। तो देखिए ए क्या है, टू माइनस फाइव सेवन, और आपका ये क्या है, फोर थ्री नाइन, ये हो गया ए। और सी क्या हो गया, सी को यहाँ पे लिख लेंगे, वो है minus one five three zero two seven, इनको हम यहाँ पे <clears throat> लिख लेंगे। अब देखिए जब ए प्लस सी निकालना चाहेंगे आप तो ए प्लस सी में ये दोनों मैट्रिक्स मिक्स होके एक नया मैट्रिक्स बनाएँगे, यानी प्लस होके। तो अब देखिए टू को हम ऐड करेंगे माइनस वन के साथ, टू को हम किसके साथ ऐड करेंगे, माइनस वन के साथ, ठीक है, टू को, और थ्री को माइनस फाइव को ऐड करेंगे थ्री के साथ, सेवन को ऐड करेंगे टू के साथ। क्यों? क्योंकि ये ए वन वन है, ये ए वन टू है, ये ए वन थ्री है, ये one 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 two one three वाला है, तो इसके साथ ऐड कर देंगे तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, टू को ऐड करेंगे माइनस वन के साथ तो ये वन आएगा, माइनस फाइव और थ्री को करेंगे तो माइनस टू आएगा, सेवन और टू को करेंगे तो ये नाइन आएगा। अब देखिए फोर, अब ऐसे ए ए ए इसकी पोजीशन क्या है, टू वन, टू वन है ना, सेकंड रो और फर्स्ट कॉलम टू वन हो गया तो ये टू वन वाला है, तो फोर को ऐड करेंगे फाइव के साथ तो नाइन आएगा, थ्री को ऐड करेंगे जीरो के साथ तो थ्री आएगा, नाइन को ऐड करेंगे सेवन के साथ तो ये सिक्सटीन आएगा। तो इस तरीके से ए प्लस सी हम निकाल लेंगे। समझ में आ गया। अब देखिए ये क्या हुआ, ए प्लस सी हमने ऐड कर दिया। अब देखिए यहाँ पे हम क्या करते हैं कि सी प्लस ए करना अगर हम चाहते हैं तो ये भी पॉसिबल है, क्योंकि ऑर्डर दोनों का सेम है तो सी प्लस ए कर देंगे। तो देखिए जब आप सी प्लस ए करेंगे तब भी क्या आएगा, सी पहले लिख लेंगे, ए को बाद में लिखेंगे, उससे कोई फर्क नहीं होगा, तब भी यही आएगा। तो आप ए प्लस सी करिए या सी प्लस ए करिए तो आंसर दोनों बार क्या आएगा, सेम ही आएगा। तो ए प्लस सी या ए सी प्लस ए, ये दोनों आंसर क्या होंगे, सेम होंगे। तो ये आप समझ गए होंगे कि हम प्लस किस तरीके से करते हैं। अब देखिए हमें क्या करना है, एक एग्जाम्पल से, इस एग्जाम्पल से आपको ये समझ आ गया होगा कि एडिशन हम किस तरीके से करते हैं। अब देखिए एडिशन के बाद में जो मैट्रिक्स बनता है उसका ऑर्डर भी वही होता है जो मैट्रिक्स जिनको ऐड किया गया है, जो उनका ऑर्डर है वही इनका ऑर्डर होगा, यानी जो ऐड करने पर मैट्रिक्स आएगा उसका ऑर्डर सेम ही होगा। अब देखिए यहाँ पर एडिशन की हम कुछ प्रॉपर्टीज हैं उस पर देखते हैं। प्रॉपर्टीज देखिए, प्रॉपर्टीज से पहले मान लीजिए हम एक एग्जांपल और ले लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास में एक मैट्रिक्स है ये minus one three two five nine four, ठीक है। एक मैट्रिक्स है हमारे पास बी, ये है मान लीजिए माइनस फोर सेवन टू और टू माइनस नाइन फाइव। अब मान लीजिए हमें ए प्लस बी करना है, तो आप देखेंगे ए प्लस बी करिए तो क्या पॉसिबल है? हाँ पॉसिबल है, क्योंकि इसका जो ऑर्डर है वो कितना है, थ्री बाई टू। देखिए इसमें थ्री रो है और टू कॉलम है, इसका ऑर्डर भी कितना है, थ्री बाई टू। तो क्योंकि दोनों का ए और बी का ऑर्डर सेम दिख रहा है आपको, तो इनको ऐड किया जा सकता है। तो माइनस वन और इसको हम ऐड करेंगे, चलो मैं यहाँ पे पूरा लिख देता हूँ, ये माइनस वन थ्री टू और फाइव नाइन फोर, उसके बाद हम इसको प्लस करेंगे बी के साथ, तो ये क्या आएगा, माइनस फोर सेवन टू और टू माइनस नाइन फाइव, ये आया।
ठीक है। अब जब इसको ऐड करेंगे तो ए प्लस बी निकालिए, तो ए प्लस बी जब आप निकालेंगे तो देखिए क्या आंसर आएगा, माइनस वन और माइनस फोर तो माइनस फाइव आएगा, फाइव और टू तो ये सेवन आएगा, थ्री और सेवन को ऐड करेंगे तो ये टेन आएगा, टू और टू को ऐड करेंगे तो फोर आएगा, नाइन और माइनस नाइन करेंगे तो जीरो आएगा, फोर और फाइव करेंगे तो नाइन आएगा। तो हमने इस तरीके से इसको ऐड कर लिया। अब देखिए हम यहाँ पे <clears throat> निकालते हैं बी प्लस ए। पहले हमने ए प्लस बी निकाला, आप बी प्लस ए निकालिए। तो हम बी को पहले लिख देंगे तो माइनस फोर सेवन और टू आएगा, ये टू माइनस नाइन और फाइव आएगा। अब देखिए इसमें हम ऐड करेंगे ए को, जब ए को हम ऐड करेंगे तो क्या आएगा, minus one three two five nine four, five nine four आ जाएगा। अब देखिए जब बी प्लस ए निकालेंगे हम यहाँ पे तो देखिए बी प्लस ए क्या आएगा, माइनस फोर और माइनस वन तो माइनस फाइव हो जाएगा, सेवन प्लस थ्री टेन हो जाएगा, टू प्लस टू फोर हो जाएगा, टू प्लस फाइव सेवन हो जाएगा, माइनस नाइन ये जीरो हो जाएगा, फाइव और फोर ये फिर नाइन हो जाएगा। तो आप देखिए जो ए प्लस बी है और बी प्लस ए उसको कंपेरिजन अगर हम करते हैं तो ये दोनों सेम आते हैं। तो प्रॉपर्टीज में पहला प्रॉपर्टीज हम यही डिस्कस कर रहे हैं कि ए प्लस बी आप करिए या बी प्लस ए करेंगे, ये दोनों क्या होंगे, सेम होंगे। यानी जो आप ए प्लस बी या बी प्लस ए सेम होगा। तो देखिए इसी प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं कम्यूटेटिव। जब इनका ऑर्डर चेंज करके हम इसको ऐड करेंगे तो क्या होता है, ये सेम आता है। तो हम कहते हैं कि जो मैट्रिक्स का सॉरी एडिशन होता है वो कम्यूटेटिव होता है। तो मैट्रिक्स एडिशन क्या होगा, कम्यूटेटिव होगा। तो B plus A equal to A plus B equal to B plus A, तो इसको बोलते हैं कम्यूटेटिव। तो addition of matrices is commutative, तो उनका एडिशन कम्यूटेटिव होता है। अब देखिए दूसरी बात यहाँ पे करते हैं, हम तीन मैट्रिक्स लेते हैं। मान लीजिए हमने क्या लिया, ए लिया, मान लीजिए minus one zero two four. फिर हमने एक मैट्रिक्स बी लिया, वो हमने लिया मान लीजिए two one minus one three. फिर मानिए हमने एक मैट्रिक्स और सी लिया zero five minus four seven, ये लिया। अब ये तीन मैट्रिक्स हैं, आप देखेंगे तीनों का ऑर्डर सेम है, तो यानी इनको तीनों को ऐड किया जा सकता है। तो जब आप इनको ऐड करेंगे तो देखिए आप पहले क्या करिए, पहले आप ए प्लस बी करिए। जब आप ए प्लस बी करेंगे और फिर बाद में सी को ऐड करेंगे, तो देखिए ए प्लस बी को पहले ऐड करना है और फिर उसमें सी को ऐड करना है। तो जब हम ए प्लस बी निकालेंगे तो देखो क्या आएगा, माइनस वन और टू ऐड होगा, तो आपका क्या आएगा यहाँ पे, पहले हम ए प्लस बी को ऐड करके रख रहे हैं तो माइनस वन प्लस टू करने पर वन आएगा, ज़ीरो प्लस वन करने पर वन आएगा, टू प्लस माइनस वन करने पर वन आएगा और फोर प्लस थ्री करने पर ये सेवन आएगा। तो ये आया। अब ए प्लस ए प्लस बी तो ये आ गया। अब इसमें सी को ऐड कर दो तो प्लस सी, तो हमने पहले ए प्लस बी किया तब सी को ऐड किया। तो आप देखेंगे ज़ीरो यहाँ पे ले लेंगे, फाइव यहाँ पे ले लिया, माइनस फोर ले लिया और सेवन ले लिया। अब आप इनको ऐड करो तो देखिए ऐड करने पे क्या आएगा, वन प्लस ज़ीरो वन आ जाएगा, वन प्लस फाइव तो सिक्स आ जाएगा, वन माइनस फोर तो माइनस का थ्री आ जाएगा, सेवन प्लस सेवन तो ये फोर्टीन आ जाएगा। तो देखिए इसका जो आंसर था <coughs> वो ये आया। अब देखिए हम क्या करते हैं, पहले हम करते हैं ए को छोड़ देते हैं अभी, पहले हम बी प्लस सी करते हैं। अब हमें क्या करना है, इस ब्रैकेट को हम आगे ले जाना है, यानी इसमें ये काम करना है, ब्रैकेट को पहले सॉल्व करना है, पहले यानी बी प्लस सी करना है, तब इसके आंसर में ए को ऐड करना है। तो देखिए बी और सी को ऐड करिए तो टू ज़ीरो, तो यहाँ पे हम ए तो ऐसे लिख देते हैं और प्लस करेंगे बी बी सी को, फिर यहाँ लिखना है बी प्लस सी करके। तो ए को हमने लिख दिया, वो क्या है, माइनस वन ज़ीरो टू और फोर। अब बी और सी को ऐड करेंगे तो टू ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो टू आएगा, वन और फाइव सिक्स आएगा। तो पहला जो कॉलम आएगा टू और सिक्स आएगा। अब देखिए इसको ऐड करेंगे बी और सी को तो माइनस वन और माइनस फोर तो ये माइनस फाइव हो जाएगा, और <coughs> उसके बाद में थ्री और सेवन करेंगे तो ये टेन हो जाएगा इनको ऐड करने पर। अब देखिए बी प्लस सी को करने पर ये आया मैट्रिक्स, अब उसमें इनके एडिशन में बी प्लस सी में ए को ऐड कर रहे हैं हम। तो जब हम ए को ऐड करेंगे तो देखिए क्या होगा, माइनस वन और टू को ऐड करेंगे तो वन आएगा, ज़ीरो प्लस सिक्स तो यहाँ पे सिक्स आ जाएगा, और टू और माइनस फाइव तो ये माइनस का थ्री आ जाएगा, और फोर और टेन तो ये फोर्टीन आ जाएगा। तो अब देखिए ये इसका आंसर मिलाइए और ये मिलाइए, तो ये दोनों आंसर क्या आएँगे देखेंगे आप, ये दोनों आंसर आपको सेम दिख रहे हैं। तो ये कब आए हैं जब हमने ये ये फॉलो किया और ये कब आए हैं जब हमने ये फॉलो किया। इसमें अंतर कितना है कि यहाँ पहले हमने बी प्लस सी किया तब ए को ऐड किया, और यहाँ हमने क्या किया, पहले ए प्लस बी किया तब सी को ऐड किया। तो यही हमारी दूसरी प्रॉपर्टी है, इन दोनों का आंसर सेम आता है। तो अगर आपके पास में तीन मैट्रिक्स हैं, उनमें से पहले ए प्लस बी किया आपने, फिर सी किया, उसके बाद या आप क्या करते हैं बी प्लस सी करते हैं, उसके बाद फिर ए को ऐड करते हैं, तो ये दोनों आंसर क्या होते हैं, सेम होते हैं। तो इसी प्रॉपर्टी का नाम होता है एसोसिएटिव। अगर हम तीन मैट्रिक्स लेके एडिशन करते हैं, उनका ऑर्डर चेंज करके, तो उनका एडिशन सेम आएगा। इसी प्रॉपर्टी को हम एसोसिएटिव प्रॉपर्टी कहते हैं। अब देखिए एक यहाँ पे क्या होता है, जैसे आपके पास में दो मैट्रिक्स हैं, ठीक है, ये दो प्रॉपर्टी हमने डिस्कस की। तो देखिए अब प्रॉपर्टी थर्ड पे हम आते हैं। इसमें क्या होता है, एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव आइडेंटिटी। देखिए जैसे नंबर में देखिए, जैसे थ्री के साथ हम क्या प्लस कर रहे हैं, कर किया जाए कि हमारा आंसर थ्री ही आ जाए। माइनस सेवन के साथ क्या प्लस किया जाए कि आंसर माइनस सेवन ही आ जाए। तो आप कहेंगे ऑब्वियसली यहाँ पे जीरो ऐड कर दीजिए सर और आंसर सेम ही आएगा। तो ये जीरो ऐड करने पर क्या हुआ, जिसमें भी ऐड करेंगे वही नंबर आपको मिलेगा। एडिशन की बात मैं कर रहा हूं। तो यहाँ पे जीरो को हम बोलते हैं एडिटिव आइडेंटिटी। क्या बोलते हैं? एडिटिव आइडेंटिटी। मतलब ये एक ऐसा नंबर है जिसको अगर किसी नंबर में ऐड करेंगे तो उससे तो मान लीजिए एडिटिव आ गया। आइडेंटिटी से मतलब उसकी पहचान खत्म नहीं होती, थ्री थ्री रहता है, माइनस सेवन माइनस सेवन रहता है। तो इसलिए इसका नाम हमने रख दिया एडिटिव आइडेंटिटी। ठीक है, अब देखिए हम क्या कहेंगे, अब हमें ऐसा कोई मैट्रिक्स खोजना है, जैसे मान लो ए कोई मैट्रिक्स है, अब उसमें क्या कौन सा मैट्रिक्स ऐड किया जाए कि आंसर निकल के वही मैट्रिक्स मिल जाए। तो देखिए नंबर में आपने बताया, अब आपने जैसे मान के चलो ये two three minus four five ये एक मैट्रिक्स है मान लो ए, तो इसमें हम क्या ऐड करते हैं, कौन सा मैट्रिक्स ऐड किया जाए कि इनके जो एलिमेंट्स हैं उसमें कोई इसमें फर्क नहीं आए, वो इफेक्ट ना हो, ये ही आ जाए, यानी ये मैट्रिक्स ऐसे का ऐसा आ जाए, पर यहाँ पर एक मैट्रिक्स ऐड जरूर करना है। तो आप कहेंगे सर टू को टू ही लाना है तो यहाँ पे जीरो रखिए, थ्री को थ्री लाना है तो यहाँ भी जीरो रखिए, माइनस फोर को माइनस फोर लाना है तो जीरो रख दीजिए, फाइव को फाइव लाना है तो जीरो रख दीजिए। तो आपको ये आपने पढ़ा होगा जीरो मैट्रिक्स, इसको हम ओ से दिखाते हैं। तो आप देखेंगे कि अगर ए प्लस ओ करेंगे तो आपका आंसर ए आएगा, या आप ओ प्लस ए करिए तब भी आंसर ए ही आएगा। तो देखिए कोई भी जो मैट्रिक्स होगा उसमें अगर उतने ही ऑर्डर का जीरो मैट्रिक्स ऐड कर देंगे तो हमें वही मैट्रिक्स मिल जाएगा। तो यहाँ पे ऐसे समझिए कि जैसे यहाँ पे जीरो वर्क कर रहा था नंबर के लिए, वैसा वर्क मैट्रिक्स में कौन करेगा, जीरो मैट्रिक्स करने लगेगा। समझ गए आप नहीं? तो इसको बोलते हैं, जो जीरो मैट्रिक्स होता है उसको हम बोलते हैं एडिटिव आइडेंटिटी। तो हर मैट्रिक्स की एडिटिव आइडेंटिटी एग्जिस्ट करती है, कोई भी मैट्रिक्स होगा उसकी एडिटिव आइडेंटिटी क्या होगा, जीरो मैट्रिक्स होगा। तो ये हो गया एडिटिव आइडेंटिटी का एग्जिस्टेंस। अब देखिए नेक्स्ट इसमें आते हैं एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव इनवर्स। अब ये क्या होता है, देखिए इसका कॉन्सेप्ट भी मैं आपको नंबर से समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए इसमें क्या है, <clears throat> कि जैसे मान लो ये कोई नंबर है माइनस थ्री, अब देखिए यहाँ पे क्या ऐड किया जाए कि आंसर जीरो आए, यानी एडिटिव आइडेंटिटी आए। जीरो क्या होता है? एडिटिव आइडेंटिटी। अब मान लीजिए मैं माइनस फोर यहाँ से फोर लिया प्लस यहाँ पे मैं क्या नंबर रखूं इन बॉक्स में, देखते नहीं आप छोटी क्लास में पढ़ते थे तो ऐसे बॉक्स को फिल करने के लिए आता था कि बताइए जीरो कैसे आएगा। तो आप क्या कहेंगे यहाँ पे, यहाँ पे आप कहेंगे कि इसमें बॉक्स में आप थ्री रख दीजिए सर, जीरो आ जाएगा। आप यहाँ पे कहेंगे इस बॉक्स में आप माइनस फोर ऐड कर दीजिए, यानी रख दीजिए तो ऐड हो गया तो जीरो आ जाएगा। इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है सर, आसानी से आ जाएगा। मैं यहाँ पे ये सिखाना चाह रहा हूँ कि ये नंबर है माइनस थ्री, तो हमने क्या लिया थ्री, तो आंसर क्या आया दोनों को ऐड करने पर जीरो, यानी एडिटिव आइडेंटिटी आया। अच्छा ये नंबर है फोर, इसको मैं क्या ऐड करेंगे माइनस फोर, तो आंसर क्या आया जीरो, एडिटिव क्या आया, एडिटिव आइडेंटिटी आया। तो अब देखिए जैसे नंबर, ठीक है, प्लस नंबर, मान लीजिए इसका नाम नंबर वन रख दिया, ये नंबर टू हो गया, नंबर टू, तो दोनों को ऐड करने पर आता है जीरो। जीरो मतलब क्या होता है एडिटिव आइडेंटिटी, एडिटिव आइडेंटिटी इसका नाम होता है एडिटिव आइडेंटिटी। अभी आपने देखा था क्यों होता है ये मैंने एक्सप्लेन किया। तो अगर देखिए आपने N one plus N two किया और आंसर जीरो आ रहा है, यानी एडिटिव आइडेंटिटी आता है, तो एन वन और एन टू ये दो नंबर हैं जिनको ऐड करके जीरो आ रहा है, तो हम क्या कहेंगे एन वन जो होगा, N one is additive, N one is additive inverse, क्या हो गया additive inverse of N two. और हम ये भी कह सकते हैं कि N two is additive, additive inverse, inverse of N one. मतलब अगर एन वन को देखेंगे तो एन टू का एडिटिव इनवर्स होगा और एन टू जो होगा वो एन वन का एडिटिव इनवर्स होगा, इसको एन वन लिख लेंगे, ठीक है। तो ये एक दूसरे के एडिटिव इनवर्स हो जाएंगे। तो वैसे ही जैसे माइनस थ्री का देखेंगे एडिटिव इनवर्स तो क्या हुआ थ्री, और थ्री का एडिटिव इनवर्स देखेंगे तो क्या होगा माइनस थ्री। तो हमें किसी भी नंबर का एडिटिव इनवर्स निकालना है तो केवल क्या करना है, उसको माइनस से मल्टीप्लाई करना है। जैसे अगर थ्री का एडिटिव इनवर्स निकालना है तो थ्री को माइनस से मल्टीप्लाई करो तो माइनस थ्री आ जाएगा, और माइनस थ्री का एडिटिव इनवर्स निकालना है तो माइनस थ्री को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का थ्री आ जाएगा। बात समझ गए आप, सिंपल वाली बात है। अब वैसे ही क्या होगा कि अगर कोई मैट्रिक्स है तो हमें क्या करना है, एक मैट्रिक्स को किसी दूसरे, इसी कॉन्सेप्ट को लगाइए कि अगर हमने क्या किया, जैसे ये कोई मैट्रिक्स है ए, अब यहाँ पे हम क्या ऐड करें, कौन सा मैट्रिक्स इसमें ऐड किया जाए कि उसका आंसर जीरो मैट्रिक्स आ जाए। अब सपोज करिए कि जैसे ये मैट्रिक्स है ए, अब ए को हम लिख लेते हैं, मान लीजिए एक एग्जांपल ले लेते हैं, हमने लिया थ्री फोर फाइव सेवन। आप सोचो तो इसमें हम क्या करें, कौन सा मैट्रिक्स यहाँ पे लिखा जाए कि यहाँ पे ज़ीरो मैट्रिक्स बन जाए। तो आप कहेंगे यहाँ पे लिखाइए आप माइनस थ्री, फिर यहाँ लिखिए माइनस फोर, यहाँ लिखिए माइनस फाइव, यहाँ लिखिए माइनस सेवन। तो आप क्या, आपने क्या लिखा, यहाँ लिख दीजिए माइनस थ्री, यहाँ लिख दीजिए माइनस फोर, यहाँ लिख दीजिए माइनस फाइव, यहाँ लिख दीजिए माइनस सेवन। तो आप देखिए जब इनको आप ऐड करेंगे तो आपका आंसर क्या आएगा, ज़ीरो मैट्रिक्स आएगा, यानी एडिटिव आइडेंटिटी आ जाएगा। तो ये जो मैट्रिक्स होगा ये इसका एडिटिव इनवर्स होगा और ये वाले मैट्रिक्स के लिए ये एडिटिव इनवर्स होगा। अब देखिए इसमें ऐसे लिख सकते हैं कि ए प्लस माइनस ए, ठीक है, तो A plus minus A equal to क्या होगा, ज़ीरो मैट्रिक्स आएगा। तो ए का जो एडिटिव इनवर्स होगा वो माइनस ए होगा और माइनस ए का जो एडिटिव इनवर्स होगा वो आपका क्या होगा, ए होगा। तो यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट, ये प्रॉपर्टीज आपने पढ़ा, ये कॉन्सेप्ट था उसका एडिशन का। तो एडिशन आपको समझ आ गया होगा कि एडिशन अगर हमें दो मैट्रिक्स का करना है तो दोनों का ऑर्डर सेम होना चाहिए, ठीक है, तभी एडिशन हो पाएगा। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज थी जो हमने डिस्कस की। पहली हमने प्रॉपर्टी जो डिस्कस किया वो ये किया कि अगर ए और बी दो मैट्रिक्स हैं तो ए प्लस बी करिए या बी प्लस ए करिए, वो सेम होता है। दूसरी हमने प्रॉपर्टी बी हमने डिस्कस की कि अगर ए प्लस बी करते हैं उसके बाद फिर सी करते हैं, या आप क्या करते हैं पहले बी प्लस सी करते हैं, इनके एडिशन में फिर ए ऐड करते हैं, तो दोनों का आंसर सेम रहेगा। इसका नाम होता है कम्यूटेटिव, कम्यूटेटिव, और इसका नाम होता है एसोसिएटिव, एसोसिएटिव। अब देखिए तीसरी बात हमने डिस्कस की इसमें, या सी कह लीजिए इसको, कि एडिटिव आइडेंटिटी, एडिटिव आइडेंटिटी। तो एडिटिव आइडेंटिटी कौन होता है, किसी भी मैट्रिक्स के लिए एडिटिव आइडेंटिटी ज़ीरो मैट्रिक्स होता है उतने ही ऑर्डर का। अगर आपके पास में टू बाई टू ऑर्डर का मैट्रिक्स है तो ज़ीरो भी matrix two by two order का लेंगे तो उसके लिए एडिटिव आइडेंटिटी हो जाएगा। अगर आपके पास में कोई भी matrix two by three order का है तो आपको टू बाई थ्री ऑर्डर का ही ज़ीरो मैट्रिक्स लेना पड़ेगा, तो वो आपकी एडिटिव आइडेंटिटी हो जाएगा उस मैट्रिक्स के लिए। तो ये आप ध्यान रखेंगे, ए प्लस ज़ीरो मैट्रिक्स या ज़ीरो प्लस ए मैट्रिक्स, तो आंसर ए ही आएगा। तो यहाँ पे ज़ीरो मैट्रिक्स को हम एडिटिव आइडेंटिटी कहते हैं। अब देखिए एडिटिव इनवर्स, तीसरी बात हमने क्या देखा, एडिटिव इनवर्स। अब हमने देखा था कि जैसे थ्री का एडिटिव इनवर्स माइनस थ्री होगा, माइनस थ्री का एडिटिव इनवर्स क्या होगा, प्लस का थ्री होगा। वैसे ए का जो एडिटिव इनवर्स होता है वो कौन होता है, माइनस ए। तो आंसर क्या आएगा, ज़ीरो मैट्रिक्स, यानी ए और माइनस ए को ऐड करेंगे तो ऑब्वियसली ज़ीरो मैट्रिक्स आएगा। अभी हम आगे इसको करके भी देखेंगे। तो ये चार प्रॉपर्टीज होती हैं एडिशन पर। अब देखिए हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे सब्ट्रैक्शन या डिफरेंस, ठीक है। तो देखिए सब्ट्रैक्शन में क्या है, आपको माइनस करना है। क्या करना है? माइनस करना है। तो माइनस कैसे करेंगे कि देखिए जैसे ए कोई मैट्रिक्स है, इसमें भी जो सब्ट्रैक्शन का लिए भी क्या है, एडिशन के लिए जो रूल है कि दोनों का ऑर्डर सेम होना चाहिए तभी मैट्रिक्स को ऐड करेंगे। वैसे ही यहाँ भी है कि जैसे दो मैट्रिक्स हैं, अगर आप एक में से दूसरे को माइनस करना चाहते हैं तो उनका ऑर्डर सेम होना चाहिए। जैसे ए ले लिया ये मैंने और बी ले लिया मैंने, मान लीजिए ये मैट्रिक्स। तो अब देखिए ए और बी जो मैट्रिक्स हैं इनके दोनों के ऑर्डर क्या है, सेम है। ये भी टू बाई टू है, ये भी टू बाई टू है। तो यहाँ पे हम ए माइनस बी कर सकते हैं। तो आप देखिए जब ए माइनस बी करेंगे तो कुछ नहीं करना, इसमें ए लिख लेंगे two minus five four three ये लिख लिया, माइनस करेंगे हम नाइन एट फाइव सिक्स इसको। तो जब हम इसको माइनस करेंगे तो ए माइनस बी जब हम निकालेंगे तो देखिए टू में से माइनस करना है नाइन को, तो क्या हो जाएगा टू माइनस नाइन तो सेवन, सॉरी माइनस सेवन हो जाएगा, माइनस फाइव माइनस एट तो ये माइनस का फाइव यहाँ से माइनस एट मिलेगा तो माइनस का थर्टीन हो जाएगा, फोर माइनस फाइव तो ये माइनस वन हो जाएगा, थ्री माइनस सिक्स तो ये माइनस थ्री हो जाएगा। तो ए माइनस बी करने पर हमारा ये आ जाएगा। अब मान के चलिए देखिए बी माइनस ए निकालते हैं आप, तो ऑब्वियसली आप देखेंगे यहाँ पे जब हम थ्री माइनस फोर करते हैं और फिर हम फोर माइनस थ्री करेंगे तो दोनों के आंसर क्या आएंगे, सेम नहीं आएंगे, डिफरेंट आएंगे। ये माइनस वन आएगा, ये वन आएगा, वैसा ही यहाँ होगा। अब देखिए आप बी में से ए को माइनस करिए, यानी नाइन में से टू को माइनस करिए, तो नाइन माइनस टू करेंगे तो प्लस का सेवन आएगा। और देखिए एट में से इसको फाइव को माइनस करेंगे तो एट माइनस माइनस फाइव तो ये प्लस का थर्टीन आएगा। अब देखिए सिक्स माइनस थ्री करेंगे तो प्लस का थ्री आएगा, और ये आप फाइव माइनस फोर करेंगे तो ये वन आएगा। तो आप देखेंगे ए माइनस बी और बी माइनस ए का आंसर सेम नहीं आता। तो यहाँ पे क्या होता है कि ए माइनस बी और बी माइनस ए अगर मैट्रिक्स का डिफरेंस होता है तो वो कम्यूटेटिव नहीं होता है, ये ध्यान रखेंगे। और वैसे ही वो एसोसिएटिव भी नहीं होगा। बात समझा आपने? तो ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि कोई जो मैट्रिक्स होगा वो कम्यूटेटिव एसोसिएटिव डिफरेंस के लिए नहीं होता है। तो डिफरेंस में इतना ही रहने देंगे। डिफरेंस आपको निकालना आ गया होगा कि हम डिफरेंस कैसे निकालेंगे, बात सेम ही है, उसमें प्लस करते हैं, इसमें माइनस करते हैं, कंडीशन भी सेम है सब्ट्रैक्शन और एडिशन का। उसमें क्या होता है कि ऑर्डर सेम होना चाहिए, इसमें भी ऑर्डर सेम होना चाहिए। अब देखिए एक सबसे इंपॉर्टेंट जो इसमें कॉन्सेप्ट है वो है आपका <clears throat> मैट्रिक्स का मल्टीप्लीकेशन। अब हम बात करेंगे मैट्रिक्स का मल्टीप्लीकेशन के लिए। तो मल्टीप्लीकेशन में दो चीजें हैं कि मल्टीप्लीकेशन, मल्टीप्लीकेशन of a matrix by a scalar, by a scalar. मतलब किसी मैट्रिक्स को आप किसी स्केलर मतलब किसी नंबर से आप मल्टीप्लाई करते हैं। तो मान लीजिए जैसे ये मैट्रिक्स है ए, मैं एग्जांपल ही ले रहा हूँ two four minus five three ये है। अब मान लीजिए आपने को चाहिए टू ए, यानी इसका मतलब क्या हुआ कि टू इंटू ए, यानी आपने ए को क्या किया, टू से मल्टीप्लाई किया। तो टू ए जब निकालेंगे तो ये क्या होगा, टू मल्टीप्लाई मैट्रिक्स ए, तो यहाँ पे टू फोर माइनस फाइव और थ्री। तो ये टू क्या करेगा, ये मल्टीप्लाई कर रहा है ए को, तो ए को मल्टीप्लाई करने का मतलब मैट्रिक्स ए को। तो इसमें क्या करेगा ये टू, कि ये टू जो होगा ये आपके सारे एलिमेंट्स को, यानी टू क्या करेगा, टू को भी मल्टीप्लाई करेगा, टू जो होगा वो फोर को भी करेगा, टू का मल्टीप्लाई थ्री में भी होगा, टू का मल्टीप्लाई माइनस फाइव में भी होगा। मतलब बाहर से जब किसी, जब हम मल्टीप्लाई करेंगे किसी मैट्रिक्स को तो उसका ये मतलब है सिंपल कि वो सारे एलिमेंट को उतना ही टाइम कर देगा, मतलब अपने आप से नंबर वो मल्टीप्लाई कर देगा। जैसे वही कहानी इसमें सिंपल बात है बहुत, कि टू जो होगा वो टू को मल्टीप्लाई करेगा तो फोर हो जाएगा, टू फोर को करेगा तो एट हो जाएगा, टू माइनस फाइव को करेगा तो माइनस टेन हो जाएगा, टू थ्री को करेगा तो सिक्स हो जाएगा। तो अगर ये मैट्रिक्स ए है तो इसको टू से मल्टीप्लाई करने पर ये मैट्रिक्स होगा। आप देखेंगे इसमें सारे एलिमेंट चेंज आ जाएगा, यानी सारे एलिमेंट मल्टीप्लाई हो जाएँगे। अब जैसे मान के चलिए ये कोई मैट्रिक्स है ए, अब ये ए है, मान लीजिए ये वही ले लीजिए टू फोर माइनस फाइव और थ्री है। अगर मान लीजिए मैं कहता हूँ माइनस ए बताइए, तो माइनस ए का मतलब क्या होगा, माइनस वन इंटू ए, इसका मतलब ये ए हो, यही तो होगा। तो इसमें हम क्या करेंगे, माइनस ए निकालने के लिए हमें क्या करना है, इस मैट्रिक्स को हमें मल्टीप्लाई कर देना है <clears throat> माइनस वन से। माइनस से मल्टीप्लाई करने का मतलब माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देना है। तो ये जैसे two four minus five three है, अब आप क्या करिए, माइनस वन से इनको सबको मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो माइनस ए निकल के आ जाएगा। तो अब देखिए माइनस ए जब निकालेंगे तो क्या आएगा, माइनस टू, जब इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे ये हो जाएगा माइनस फोर, इसको करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव, और इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस का थ्री। देखिए ये प्लस का फाइव हो जाएगा क्योंकि ये माइनस फाइव है और माइनस वन से मल्टीप्लाई हो गई प्लस का फाइव हो जाएगा। तो अगर ए मैट्रिक्स ये है तो माइनस ए ये होगा। अब देखिए अभी हमने पहला जो कॉन्सेप्ट देखा था कि जो ए जो होगा और ये है माइनस ए, तो आप देखेंगे ए प्लस माइनस ए करिए तो देखिए इसका आंसर क्या आएगा। ए हमारा क्या है टू फोर और माइनस फाइव थ्री, ठीक है। और इसमें आप क्या करिए, प्लस करिए माइनस ए, यानी प्लस ही आ गया। अब माइनस ए की वैल्यू रख दीजिए, माइनस ए क्या है आपका ये, तो ये मैट्रिक्स रख दीजिए, ये है minus two four five minus three. तो आप देखेंगे इनका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, टू माइनस टू को ऐड करेंगे जीरो फोर और सॉरी यहाँ पे माइनस फोर आएगा ये, तो क्या आएगा जीरो, और ये फाइव और सॉरी ये आपका माइनस फाइव और फाइव, हाँ जीरो हो गया, और ये थ्री और माइनस थ्री जीरो हो गया। तो आप देखेंगे इन दोनों मैट्रिक्स को हमने जब ऐड किया तो इसका आंसर एक जीरो मैट्रिक्स आ गया। तो ए प्लस माइनस ए करने पर हमारा ये जीरो मैट्रिक्स बन रहा है। तो ये कॉन्सेप्ट आपको ये भी समझ समझा दूं मैं यहाँ से, A plus minus A equal to zero matrix. तो यहाँ पे क्या होगा, ए का जो एडिटिव इनवर्स होगा वो माइनस ए होगा, तो वो माइनस से मल्टीप्लाई करके निकलेगा। अब माइनस से मल्टीप्लाई कैसे करेंगे आप समझ गए होंगे, इसलिए मैं यहाँ पे उस कॉन्सेप्ट को दोबारा रिपीट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या होगा, additive, additive inverse of A वो कौन होगा, माइनस ए, क्योंकि ए का निकालना है, मैंने बताया ना जिसका मल्टीप्लिकेटिव एडिटिव इनवर्स निकालना है जिस मैट्रिक्स का, उसको माइनस से मल्टीप्लाई कर दो, तो ए को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस से आ जाएगा। अब देखिए एडिटिव इनवर्स अगर आपको चाहिए किसका, माइनस ए का, additive inverse of minus A, तो ये माइनस ए है, तो इसका क्या होगा, माइनस, इसको माइनस ए को ए से करो, सॉरी माइनस से करो तो प्लस का ए हो जाएगा। तो ये हुआ, इसका एडिटिव इनवर्स हो गया ये और इसका एडिटिव इनवर्स हो गया ये। तो कुछ नहीं करना, किसी भी मैट्रिक्स को अगर माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो नया जो मैट्रिक्स मिलेगा मल्टीप्लाई होने के बाद में वो आपका एडिटिव इनवर्स होगा। ये क्लियर हो गया होगा। और आपको ये भी क्लियर हो गया होगा कि मैट्रिक्स का मल्टीप्लीकेशन अगर करना है किसी नंबर से, स्केलर से, तो क्या करना, करना होता है उसमें, उसमें केवल हमें हर एलिमेंट को उसी नंबर से मल्टीप्लाई कर देना होता है। अब देखिए इसमें जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, देखिए छोटी-छोटी बातें हैं, अगर आप इनको सीख लेंगे, एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, सब्ट्रैक्शन, उनकी प्रॉपर्टीज, तो उन्हीं से क्वेश्चन बनेंगे, तभी आप इनको कर पाएंगे। तो इसको बहुत ध्यान से वीडियो को आप देखेंगे, कॉन्सेप्ट का वीडियो बड़े ध्यान से देखना है। Multiplication, multiplication of a matrix by another matrix. अब हम इसमें एक मैट्रिक्स को दूसरे मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। तो जैसे वही कॉन्सेप्ट है, जैसे नंबर को हम करते हैं ना, थ्री को हमने फोर से किया तो ट्वेल्व आ गया, या फोर को थ्री से करिए तो ट्वेल्व आएगा, इसमें आंसर सेम आएगा। इसमें कोई रूल नहीं है कि नंबर को थ्री को फोर से मल्टीप्लाई होगा भी नहीं भी होगा, ऐसा कोई रूल नहीं है। लेकिन अगर आपके पास में दो मैट्रिक्स हैं, मान लीजिए ये मैट्रिक्स है ए, ठीक है, मैंने ये बॉक्स बना दिया ए आई जे, और इसका ऑर्डर है मान लीजिए एम इंटू एन, और बी मैट्रिक्स है आपका बी आई जे, और मान लीजिए इसका ऑर्डर है पी इंटू क्यू। तो अब देखिए, अब हमें ये दो मैट्रिक्स दे दिए जाएं और उनका ऑर्डर भी दे दिया जाए ऐसे, जब मैट्रिक्स दिए जाएंगे ऑब्वियसली ऑर्डर आप निकाल लेंगे, और हमसे कहा जाए कि ए को मल्टीप्लाई करिए बी के साथ। आप क्या करिए, ए को मल्टीप्लाई करिए बी के साथ। तो यहाँ पे ए को बोलते हैं, ये पहले लिखा गया है मल्टीप्लीकेशन में, जैसे पहले हमने ए लिखा तब बी लिखा, तो ए को बोलते हैं प्री मल्टीप्लायर। क्या बोलते हैं इसको? प्री मल्टीप्लायर। और बी को क्या हम बोलते हैं? पोस्ट मल्टीप्लायर। तो जब हम ए बी निकालेंगे तो ऐसा नहीं कि ए बी मैट्रिक्स है हमारे पास और हमने मल्टीप्लाई करना शुरू कर दिया। पहले हमें देखना है कि क्या मल्टीप्लाई होगा या नहीं होगा। जैसे नंबर के साथ हो रहा है, थ्री फोर लिखा कर दो, फोर थ्री लिखा कर दिया। इसमें क्या है, ए बी मल्टीप्लीकेशन हो भी सकता है और ए बी का मल्टीप्लीकेशन नहीं भी हो सकता है। तो पहले हमें चेक करना है कि क्या ए बी का मल्टीप्लाई होगा या नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पे अलग अलग बातें हैं, ए बी अलग बात है, बी ए अलग बात है, समझ गए आपने? क्योंकि अब इसमें क्या हुआ, पोजीशन चेंज हो गई। अब यहाँ पे बी पहले आ गया, ए बाद में आया। तो आप इसको ये नहीं समझना ए बी और बी ए एक ही चीज है, एस, एस, इसकी तरह से कि थ्री फोर या फोर थ्री एक ही बात है। यहाँ पे मैट्रिक्स में थोड़ा सा हमें डिफरेंट तरीके से सोचना है, ये एक बात नहीं है, नंबर जैसा यहाँ रूल नहीं चलेगा। तो अब यहाँ पे जो प्री मल्टीप्लायर यानी जो पहले नंबर पहले मैट्रिक्स आता है ए, उसके हमें कॉलम देखना है। उसका क्या देखना है? Column. Columns in A equal to होने चाहिए, मतलब पहले वाले मैट्रिक्स के कॉलम, कॉलम ही देखना है। Columns in A equal to क्या होना चाहिए? रोज इन बी। यहाँ पे हमने बी बाद में आया तो बाद वाले मैट्रिक्स का रो। अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है कि पहले मैट्रिक्स के कॉलम और दूसरे जो प्री मल्टीप्लायर है उसके कॉलम और जो पोस्ट मल्टीप्लायर है उसकी रो अगर वो इक्वल हैं तो क्या होगा, ए बी होगा, नहीं तो फिर ए और बी का मल्टीप्लाई नहीं होगा। अब जैसे यहाँ पे फिर ए के कॉलम कौन है, एन, और बी का ये यहाँ पे क्या है मल्टीप्लायर, तो क्या होना चाहिए, इक्वल टू पी। तो एन और पी जब इक्वल होंगे, यानी इसी से बात आई कि अगर एन मतलब इसका कॉलम और इक्वल टू पी इसकी रो, अगर ये इक्वल होंगे तो ये ए बी पॉसिबल होगा, ठीक है। अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो ही क्या होगा, आपका ए बी का मल्टीप्लाई किया जाएगा। अच्छा, अब हमें बी बी ए देखना है कि क्या बी ए का मल्टीप्लाई होगा नहीं होगा। तो यहाँ पे क्या है, पहला प्री मल्टीप्लायर कौन आ गया, बी। तो बी पहले वाले के प्री मल्टीप्लायर के क्या देखने होंगे हमें, कॉलम देखने होंगे। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, कॉलम्स, कॉलम्स इन, अब यहाँ ए नहीं आएगा क्योंकि यहाँ ए पहले आया था इसलिए यहाँ पे ए आया। अब क्योंकि यहाँ बी पहले आया तो बी के कॉलम देखने होंगे, तो वो इक्वल टू क्या होने चाहिए, रोज इन, अब यहाँ बी नहीं आएगा क्योंकि यहाँ बी की जगह पर ए आ गया, पोस्ट मल्टीप्लायर अब ए हो गया, तो यहाँ पे क्या आएगा, ए। तो यानी अब ये कंडीशन यहाँ ये बदलने से ए बी बदला तो ये वाला देखिए कंडीशन का जो मीनिंग है वो सेम है, लेकिन कंडीशन के यहाँ पे जो आ रहे हैं मैट्रिक्स वो बदल गए। तो यहाँ पे क्या हुआ, बी ए जब निकालेंगे तो कॉलम, तो यहाँ पे ये जो चीज नहीं बदली ना, देखो कॉलम, ये भी कॉलम, लेकिन यहाँ पे जो पहले आएगा उसके कॉलम, यहाँ पे ए पहले आया तो ए के कॉलम, यहाँ पे बी पहले आया तो बी के कॉलम, देखना कॉलम ही होगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे बी ये इक्वल होना चाहिए। अब देखिए ये कब पॉसिबल होगा, जब बी के कॉलम, क्योंकि यहाँ बी पहले आ गया तो बी के कॉलम कितने हैं, क्यू, तो क्यू किसके इक्वल होना चाहिए, ए की रो, यानी क्यू इक्वल टू पी। अगर Q equal to sorry M होगा, क्यू इक्वल टू एम होगा तभी ये पॉसिबल होगा। तो यहाँ पे इसको ये समझना है कि जब दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करना है तो प्री मल्टीप्लायर का कॉलम और पोस्ट मल्टीप्लायर का रो, उनका नंबर बराबर होना चाहिए। अगर वो बराबर नहीं है तो मल्टीप्लाई नहीं होगा। अब जैसे हम एग्जांपल लेते हैं, क्योंकि एग्जांपल से आप थोड़ा जल्दी समझेंगे। जैसे मान लो मैंने ये ले लिया two three five seven zero one, ठीक है, मैंने फिर मैट्रिक्स लिया बी। अब मैंने ले लिया, मान लीजिए ये आपका ले लिया two minus one zero one three seven. अब देखिए इसका ऑर्डर क्या है, टू बाई थ्री, इसका भी ऑर्डर क्या है, टू बाई थ्री। तो इसमें पूरा ऑर्डर नहीं देखना, ये पूरा ऑर्डर देखना होता था एडिशन में। इसमें क्या करना है, अगर आप ए बी चाहते हैं, ए बी निकालना चाहते हैं कि यानी ये हो सकती है मल्टीप्लाई या नहीं हो सकती है, तो ये पहले डिसाइड करना पड़ेगा। अभी मल्टीप्लाई कैसे होगी वो मैं अभी बताऊंगा, पहले तो हमें देखना है कि होगी भी या नहीं भी होगी। तो देखिए आप सोचिए कि अगर ये मल्टीप्लाई होगी तो क्या होना चाहिए कि इसके कॉलम्स यानी किसके कॉलम्स, पहले वाले मैट्रिक्स के, यानी columns in A equal to क्या होना चाहिए, रोज इन बी, ये होना चाहिए। तो क्या ये कंडीशन सेटिस्फाइड हो रही है? तो आप देखेंगे जब ए बी में हम देखेंगे यहाँ पे तो क्या हो रहा है, कॉलम्स देखिए ए में कितने कॉलम है, तो आपको पता चला कि ए में तीन कॉलम है, ठीक है। अब बी की रो देखिए तो बी में दो रो हैं, ये दो, इसका ये दो रो हैं जो कि इक्वल नहीं है। देखिए तीन कॉलम है और दो रो है, वो इक्वल नहीं है। तो यहाँ पे क्या होगा, ए बी जो होगा, A B is not possible, ये पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि रो और कॉलम यहाँ पे, सॉरी पहले के रो और पहले, पहले का कॉलम और दूसरे का रो वाली कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती है। अब हम यहाँ पे इन्हीं में देखते हैं कि क्या <clears throat> ये आपका बी ए होगा, इसको देखते हैं। मान लीजिए हमने देखा बी ए, तो बी ए को देखते हैं। अब देखिए बी ए चेंज किया हमने, बी ए किया, तो अब क्या होना चाहिए, बी ए जब करेंगे तो फिर प्री मल्टीप्लायर कौन हो गया, बी हो गया। तो इसके कॉलम देखना है, तो columns, columns in B equal to क्या होना चाहिए, रोज इन ए। अब ये हो जाएगा रोज इन ए। तो अब देखिए बी के कॉलम देखो, तो बी में कितने कॉलम है, आप देखेंगे बी में थ्री कॉलम है। तो बी ए जब हम करेंगे तो बी में कितने कॉलम है, थ्री कॉलम है। अच्छा अब देखेंगे क्या रो के, ए में रो कितनी है, दो है, तो ये भी इक्वल नहीं है, तो बी ए भी पॉसिबल नहीं होगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, ना तो ए बी का मल्टीप्लीकेशन होगा और ना ही यहाँ पे क्या होगा, बी ए का मल्टीप्लीकेशन होगा। यहाँ मल्टीप्लीकेशन इनमें से किसी का नहीं होगा। अब देखिए मैं इसमें फिर चेंज करता हूँ, मान लीजिए मैट्रिक्स मैंने चेंज किया, मैंने दूसरे मैट्रिक्स लिए, ए बी की जगह पर मैं इनका दूसरा ऑर्डर वाले मैट्रिक्स लेके देखते हैं कि क्या सिचुएशन है, तब देखते हैं। तो देखिए मान लीजिए मैंने यहाँ पे ए ले लिया, ए मैट्रिक्स मान लीजिए मैंने ले लिया माइनस वन जी, सॉरी ये ले लिया मैंने minus one zero two seven five three, ये ले लिया। अभी मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है या नहीं है, उसके बाद कैसे करना है, आंसर क्या होगा अभी बाद में डिस्कस करेंगे इसके बाद। अब मान लो मैंने बी ले लिया, बी मैंने ले लिया मान लीजिए वन टू जीरो और जीरो टू वन मान लीजिए ले लिया। अब मैं आपसे देखूँ पूछूँ कि इसका ऑर्डर क्या है ए का, तो आप देखेंगे इसका ऑर्डर है टू बाई थ्री। आप देखें इसका ऑर्डर क्या है, तो इसका ऑर्डर क्या है, थ्री इसमें रो है और टू इसमें कॉलम है। अब मैं आपसे पूछूँ क्या ए बी पॉसिबल होगा, अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या ए बी पॉसिबल है, तो अब यहाँ पे कौन सी कंडीशन लगानी पड़ेगी, ए का कॉलम क्या होगा, columns in A, columns in A equal to क्या होना चाहिए, rows in B, rows in B, यानी ए के कॉलम और बी की रो बराबर होनी चाहिए। तो आप देखिए ए के कॉलम कितने हैं, तो आप देखेंगे ए में तीन कॉलम है, और आप देखेंगे कि ए में <clears throat> बी में रो कितनी है, ये भी थ्री है। इसके कॉलम ए के और बी की रो इक्वल है। तो देखिए ए बी जब हम देखेंगे तो क्या ये पॉसिबल होगा, तो इसमें थ्री कॉलम है ए में, देख रहे हैं आप, क्लियर दिख रहा है आपको, थ्री कॉलम है, वन टू थ्री, और रो कितनी है, एक दो तीन, बी में तीन ही रो है, तो ये दोनों क्या है, इक्वल है। तो यहाँ पे ये कंडीशन सेटिस्फाई हो गई कि कॉलम इक्वल टू रो आ गया, column of pre multiplier equal to rows of post multiplier, तो ये कंडीशन सेटिस्फाइड हो गई, तो यहाँ पर ए बी पॉसिबल हो जाएगा, यानी ए और बी को मल्टीप्लाई किया जा सकता है। मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, क्या आएगा, ये बात की अभी बात है, पहले हम देख रहे हैं होगा या नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पे मैं अगर आपसे पूछूं कि क्या बी ए होगा, मान लो मैंने पूछा आपसे बी ए के बारे में कि क्या बी ए होगा, तो आप देखेंगे इसमें क्या करना है, अब प्री मल्टीप्लायर हो गया बी, तो columns, columns in B equal to क्या होना चाहिए, रोज इन ए होना चाहिए। तो कॉलम्स इन बी देखिए कितने कॉलम है, तो आप देखेंगे बी में आप देख रहे हैं दो कॉलम है, तो ये दो कॉलम हो गए। अब देखिए ए में रो कितनी है, तो आप देख रहे हैं इसमें दो रो हैं, तो दो रो और दो कॉलम इक्वल हो गए। तो आपका जो आंसर आया ये कह रहा है कि दो रो और दो कॉलम इक्वल हैं, तो इट मीन्स रो और कॉलम इक्वल है, तो इट मीन्स क्या हुआ कि ये भी मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पे आपने देखा कि बी ए ए बी होगा और यहाँ पे बी ए बी होगा। पहला एग्जाम्पल आपने देखा तो उसमें क्या हो रहा था कि ए बी हो रहा था लेकिन बी ए ए बी भी नहीं हो रहा था, बी ए भी नहीं हो रहा था, यहाँ पे दोनों हो रहे हैं। अब देखिए एक एग्जाम्पल हम और लेते हैं, मान लीजिए हम एक एग्जाम्पल और लेते हैं, उसमें फिर इसी कंडीशन को सेटिस्फाई करा के देखते हैं, ठीक है। अब देखिए हमने मान लो ए ले लिया, ए मान लीजिए मैंने ले लिया टू फोर फाइव सेवन, और मान लीजिए मैंने बी ले लिया, बी ले लिया मैंने मान लीजिए टू थ्री जीरो वन और वन सेवन। अब मैंने पूछा आपसे कि क्या ए बी होगा, बताइए ए बी पॉसिबल होगा, तो इसका ऑर्डर क्या होगा टू बाई टू, और इसका ऑर्डर क्या होगा टू बाई थ्री, ये इसका ऑर्डर होगा, ठीक है ना। तो अब देखिए इसमें क्या होना चाहिए, columns in B, sorry A, पहला ए है तो columns in A equal to क्या होना चाहिए, रोज इन बी होना चाहिए। ए के कॉलम और बी की रो सेम होनी चाहिए। तो ए में देखिए कितने कॉलम है, ए के कॉलम में दो, और बी की रोज कितनी है, <clears throat> रोज इन बी वो है टू, तो टू इक्वल टू टू, तो यहाँ पे क्या हुआ, ए बी यहाँ पे पॉसिबल होगा क्योंकि दो रो और ये दो कॉलम इक्वल आ गए, ये कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, तो ए बी हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे हम देखते हैं कि क्या हमारा बी ए होगा, तो बी में बी ए जब कराएँगे तो बी कॉलम इन बी, तो देखिए बी में कितने कॉलम है, थ्री, तो बी में थ्री कॉलम है। अब रो कितनी है ए में, तो ए में आपकी दो रो है, तो ये इक्वल नहीं है, तो यहाँ पे क्या होगा, बी ए नहीं होगा, तो ये बी ए पॉसिबल नहीं होगा। तो अभी आपने कंडीशन सेटिस्फाई करा के देखा, तो आपको मैंने तीनों टाइप का एग्जाम्पल दिया, उसमें क्या क्या हुआ। अब देखिए आगे देखते हैं इसमें मैंने क्या क्या किया था, अभी आप देख रहे थे कि देखिए एक बार पहला एग्जाम्पल लिया था तो ए बी अगर दो मैट्रिक्स थे तो उनमें पता चल रहा था ए बी हो रहा था, सॉरी नहीं हुआ था, ए बी नहीं हुआ था और बी ए भी नहीं हुआ था। दूसरे मैंने एग्जाम्पल लिए तो ए बी भी हुआ, बी ए भी हुआ। फिर मैंने तीसरा एग्जाम्पल लिया तो उसमें पता चल रहा था ए बी हो रहा था और बी ए नहीं हो रहा था। कभी ऐसा भी हो सकता है कि ए बी नहीं होगा लेकिन बी ए हो जाएगा। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है कि जैसे अगर ए और बी दो मैट्रिक्स है और हम चाहें देखना तो हम ये देख सकते हैं कि ये पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। पता चलेगा कि ए बी भी नहीं होगा, बी ए भी नहीं होगा, मैंने एग्जांपल लेके अभी आपको दिखाया। पता चला कि दोनों ही हो जाएँगे, ए बी भी हो जाएगा और बी ए भी हो जाएगा, टिक का मतलब हो जाएँगे। पता चला ए बी, ये यहाँ तक तो मैंने एग्जाम्पल दिया ही थे आपको कि ए बी हो रहा है लेकिन बी ए नहीं होगा। कभी क्या होगा कि ए बी नहीं होगा, बी ए हो जाएगा। अब ऐसा नहीं है कि जैसे हमने थ्री को फोर से मल्टीप्लाई किया या फोर को थ्री से करें तो इसमें फिक्स रूल है, ये तो दोनों ये भी होगा ये भी होगा, इसमें ऐसा नहीं है। नंबर के साथ तो ऐसा है लेकिन मैट्रिक्स के साथ ऐसा नहीं है। पता चला ए बी भी नहीं हो रहा है, बी ए भी नहीं हो रहा है, दोनों हो रहे हैं, एक हो रहा है, ये नहीं हो रहा है, ये हो रहा है, ये नहीं हो रहा है। अच्छा तीसरी इसमें दूसरी बात एक और क्या है, अभी एग्जाम्पल से भी देखेंगे कि ऐसा करेंगे या तो थ्री फोर करेंगे, फोर थ्री करेंगे तो दोनों बार आंसर सेम आएगा, लेकिन मैट्रिक्स के साथ ऐसा नहीं होगा। जैसे मान लीजिए अगर यहाँ पे दोनों हो भी गए, जैसे ये और ये दोनों हो गए, ए बी भी हो गया, बी ए भी हो गया, लेकिन तब भी जनरली क्या होगा, ए बी और बी ए इनका मल्टीप्लाई इक्वल नहीं होगा, ये भी हमें ध्यान रखना है। जैसे आपने देखा था ना एडिशन में कि ए प्लस बी करते हैं या बी प्लस ए करते हैं, पोजीशन चेंज करते हैं, तो उनका आंसर क्या आता था, सेम आता था। लेकिन इनकी मल्टीप्लीकेशन में पोजीशन चेंज करने पर क्या होगा, अगर दोनों हो भी जाएँगे तब भी दोनों के आंसर सेम नहीं आएँगे। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये मैट्रिक्स के मल्टीप्लीकेशन के बारे में कुछ basicconcepts था। अब देखिए यहाँ पर <clears throat> एक चीज और है, जैसे मान के चलो हमने ए एक मैट्रिक्स लिया, ए आई जे। अभी एग्जांपल से हम देखेंगे और इसका ऑर्डर है एम इंटू एन और हमने बी लिया मैट्रिक्स आई कॉमा जे और इसका ऑर्डर है पी इंटू क्यू। अब देखिए अगर आपने ए बी मान लीजिए हो रहा है, ए बी हो जाएगा इफ क्या होना चाहिए, ए के कॉलम यानी एन इक्वल टू पी होना चाहिए अगर ये होगा तो। और देखिए बी ए हो जाएगा, ये मतलब हो जाएगा ट्रिक का मतलब इफ बी ए कब होगा, जब बी के कॉलम यानी क्यू इक्वल टू ए की रो एम होना चाहिए। अब मान के चलिए ए बी हो गया और ए बी को मल्टीप्लाई करने पर मान लीजिए ये एक नया मैट्रिक्स आ गया, इनको ए बी को मल्टीप्लाई करेंगे तो जब दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो उन दोनों को मल्टीप्लिकेशन के बाद में एक मैट्रिक्स बन जाएगा। ये दोनों मैट्रिक्स ए और बी गायब हो जाएँगे और उनको जैसे मान लो ए ये है और मान लीजिए बी ये है, ये मैट्रिक्स ए है बी है, तो जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो एक नया मैट्रिक्स ऐसे मिल जाएगा। तो ये इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से ये एक नया मैट्रिक्स बन गया। तो देखिए जब ये नया मैट्रिक्स बनेगा, मान लीजिए उस मैट्रिक्स को हमने एक्स मान लिया, तो ये नया मैट्रिक्स जो एक्स बनेगा इसका भी कोई ऑर्डर होगा, तो वो भी या तो ऑटोमेटिक आ ही जाएगा, लेकिन कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसमें हमें डिसाइड करना पड़ेगा कि उसका ऑर्डर क्या होगा, एमसीक्यूज वगैरह में आएँगे। तो अब देखिए इसमें क्या होता है, जैसे ये पॉसिबल हुआ है और इनको मल्टीप्लाई करके एक्स आया है, तो इसका क्या ऑर्डर होगा, तो यहाँ पे जो ऑर्डर होगा वो ये होगा कि जो पहला मैट्रिक्स है यानी प्री मल्टीप्लायर है उसमें जितनी रो होंगी उसमें मल्टीप्लिकेशन के बाद उतनी ही रो रहेंगी। जैसे ए की रो कितनी है, देखिए ए में एम रो है तो इसमें एम ही रो आएँगी जो मल्टीप्लिकेशन के बाद में आएगा। अच्छा फिर बी, बी क्या डिसाइड करेगा उसका, बी के कॉलम जितने होंगे उसमें उतने कॉलम आएँगे, तो नया मैट्रिक्स जो मिलेगा वो एम इंटू क्यू उसका ऑर्डर होगा। अच्छा अगर मान लीजिए ये बी ए किया है तो बी ए करने के बाद में मान लो ये मैट्रिक्स बी है और ये मैट्रिक्स ए है, मान लो ये मल्टीप्लिकेशन दोनों हो रहे हैं, तो इसके बाद जो नया मैट्रिक्स मिलेगा उसका ऑर्डर क्या होगा, तो इसकी रो अब क्या कौन बनेगी, बी ए, बी पहले आया तो बी की रो, तो बी में कितनी रो है पी, तो इसमें पी रो होंगी और इसमें ए में कितने कॉलम है एन, तो इसका ऑर्डर होगा पी इंटू एन। तो ये आपको ध्यान रखना है, इसका ऑर्डर कितना होगा P into N, P by N होगा। तो हम दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं ये हमने सीखा, कैसे करते हैं ये अभी हमने नहीं सीखा। हमने सीखा कि उनको मल्टीप्लाई क्या हम कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, और मल्टीप्लीकेशन के बाद में जो नया मैट्रिक्स मिलेगा उसका ऑर्डर क्या होगा, वो कैसे डिसाइड होगा, ये बात हमने यहाँ पे सीखी। अब देखिए हम एक एग्जाम्पल से हम करते हैं मल्टीप्लिकेशन कैसे हम करेंगे, तो इसको हम सीखते हैं। यहाँ तक कॉन्सेप्ट आपको <coughs> बिल्कुल अच्छे से समझ आ रहा होगा, जैसा मुझे आपसे उम्मीद है। और बाकी नहीं समझ में आता है, कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। अब हम एग्जाम्पल लेके मल्टीप्लिकेशन को देखेंगे। तो मान लीजिए यहाँ पे हमने देखा मल्टीप्लिकेशन का डिस्कशन पूरा केशन। अब इसमें देखिए हमने एक मैट्रिक्स ए ले लिया। अब ये ए ले लिया, मान लीजिए मैंने ले लिया टू फोर फाइव सेवन, ठीक है, और मैंने एक दूसरा मैट्रिक्स बी ले लिया। ये मान लीजिए मैंने ले लिया minus one zero two three और फाइव फोर, ये ले लिया। अब देखिए इनका ऑर्डर देख लेते हैं हम कि इनका ऑर्डर क्या होगा। तो आप देखिए इनका जो ऑर्डर है वो टू बाई टू है और इसका जो ऑर्डर है वो टू बाई थ्री है। दोनों का ऑर्डर हमने लिख लिया। अब मैं आपसे अगर पूछूं कि क्या ए बी होगा पॉसिबल, तो आप देखेंगे ए के कॉलम, तो हमें क्या करना होगा, columns in A equal to क्या होना चाहिए, रोज इन बी होना चाहिए। यानी पहले वाला प्री मल्टीप्लायर के कॉलम ही देखना होगा, जो पहले आएगा उसका कॉलम देखना है। तो आप देखिए यहाँ पे देखेंगे ए में कितने कॉलम है, तो आपको पता चला उसमें टू कॉलम है, और बी में कितनी रोज है तो आपको पता चला उसमें, देखिए इसमें दो कॉलम है, इसमें दो रो है, तो टू इक्वल टू टू हुआ। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, आप लिखेंगे कि ए बी इज पॉसिबल, मतलब ए और बी का मल्टीप्लाई किया जा सकता है, ये पॉसिबल हुआ। अब देखिए आपसे पूछें कि ए और बी को जो मल्टीप्लाई करने के बाद में जो एक मैट्रिक्स आएगा, मतलब ये दो मैट्रिक्स हैं ए और बी, हमने इनको मल्टीप्लाई किया और इनको मल्टीप्लाई करने के बाद में ये मल्टीप्लाई हो गया, कैसे होगा अभी इसको डिस्कस करेंगे, और ये नया मैट्रिक्स आ गया मान लीजिए एक्स, तो इस एक्स का ऑर्डर क्या होगा, तो आप देखेंगे जो इसका ऑर्डर होगा वो क्या होगा, ए की जितनी रो होंगी, जैसे ए में दो रो हैं तो इसका रो दो होंगी, बी में कितने कॉलम है, इसमें बी में तीन कॉलम है तो इसकी थ्री कॉलम होंगे। तो हमें इन दोनों के मल्टीप्लाई से जो ये तो डिसाइड हुआ कि ए बी का मल्टीप्लिकेशन होगा, और इससे डिसाइड हुआ कि इनका जो मल्टीप्लिकेशन के बाद में मैट्रिक्स आएगा उसमें क्या होगा, टू इंटू थ्री उसका ऑर्डर होगा। अब देखिए हम ए बी का मल्टीप्लाई करते हैं, फिर हम बात करते हैं कि क्या बी ए, बी ए होगा। अभी चलो देख लेते हैं बी ए की भी बात, क्या बी ए होगा, तो आप समझ गए होंगे, बार बार इसको लिखने की जरूरत नहीं है। तो कॉलम देखना है हमें, बी के कॉलम देखना है, तो बी में कितने कॉलम है, थ्री, और ए की रो देखना है तो ए में कितनी रो है? टू। तो ये इक्वल नहीं है, three not equal to two, तो यहाँ पे बी ए पॉसिबल नहीं होगा, तो B A can not be done, मतलब बी और ए का मल्टीप्लाई नहीं किया जा सकता है, इसको हम नहीं कर सकते। तो यहाँ पे क्या निकल के आया कि ए बी हमारा पॉसिबल है लेकिन बी ए हमारा पॉसिबल नहीं है। ये हम पहुँचे। अब हमें करना है तो ए बी, बी ए तो होगा ही नहीं, तो अब हम यहाँ पे ए बी को करते हैं। तो ए बी को हमने किया तो हमने इसको लिख लिया, ए को पहले लिखाएँगे ऐसे टू फोर फाइव सेवन ये लिख लिया, उसके साथ हम बी को लिख देंगे। बी क्या है आपका minus one zero two three और फाइव फोर, ये हमने लिख दिया। अब देखिए जब आप ए बी करेंगे तो जब ए बी <coughs> हम निकालेंगे तो ए बी को कैसे करना है, देखिए इसमें बहुत सिंपल बात है कि हमें पहले मैट्रिक्स के पहली रो को ले लेना है, मतलब पहले मैट्रिक्स से रो को लेना है। अब आपको पता है ये वाली रो हो गई है, रो ऐसे होती है ना, ऐसे एरो लगा दिया मैंने मान लो, तो ये रो लेना है हमें, ये वाली रो, ये जो है ये, और ये रो क्या करेगी, हर इसके हर कॉलम को करेगी। यानी हम क्या करेंगे, ये इसमें कॉलम है सी वन, ये वाला कॉलम है आपका सी टू, ये वाला कॉलम है आपका सी थ्री, समझ गए आप नहीं? तो इसमें क्या होगा कि इसमें रो है, एक रो है इसमें आर वन ये वाली, ठीक है, और ये वाली रो है क्या आर टू। तो हम क्या करेंगे, जब ए बी निकालेंगे, ठीक है, तो हमें क्या करना है कि आर वन का मल्टीप्लीकेशन होगा पहले सी वन के साथ। तो पहले हमें क्या लिखना है, R one into C one, समझा आपने क्या लिखना है, R one into C one. तो ये आर वन और सी वन को मल्टीप्लाई करने से हमारा जो बनेगा वो बनेगा ए वन वन, यानी पहला एलिमेंट बनेगा। अब फिर आर वन को ही मल्टीप्लाई करना है दूसरे कॉलम से, तो आर वन और सी टू करेंगे तब हमारा बनेगा ए वन टू। देखिए ये आर वन सी वन तो ए वन वन बनेगा, आर वन सी टू तो ए वन टू बनेगा। अब फिर आर वन को मल्टीप्लाई करना है तीसरे कॉलम से, तो आर वन और सी थ्री, तो इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो कौन सा एलिमेंट बनेगा, वन थ्री आया ना यहाँ पे, जो यहाँ नंबर आया वो बनेगा ए वन थ्री, समझा आपने। अब आर वन का काम खत्म हो जाएगा। अब क्या किसका काम शुरू होगा, देखिए हमने इनको मल्टीप्लाई किया तो ये, ये बना। अब क्या पकड़ेंगे, इसको are to को पकड़ लेंगे। Are to कौन है, सेकंड रो। अब वो सेकंड रो को जब हम पकड़ेंगे तो वो फर्स्ट कॉलम से, फिर सेकंड कॉलम से, फिर थर्ड कॉलम से, ऐसे ही करना है। तो पहले are to को करना है किसके साथ, सी वन के साथ। तो आर टू और सी वन मल्टीप्लाई होंगे। तो कौन सा एलिमेंट बनेगा? ए टू वन, ये एलिमेंट बनेगा हमारा ए टू वन। अच्छा, फिर हम क्या करेंगे, आर टू को ही फिर सी टू से करेंगे, तो आर टू सी टू किया तो कौन सा एलिमेंट बनेगा? टू टू, यानी ए टू टू। अब देखिए आर टू को फिर सी थ्री से करेंगे तो आर टू सी थ्री कौन सा एलिमेंट देंगे? टू थ्री, तो क्या हो गया? ए टू थ्री। बात समझे आपने? तो जब ए बी हमने किया तो हमारे साथ क्या हुआ, ये आया ए वन वन, यहां से क्या आएगा ए वन टू, यहां से क्या आएगा ए वन थ्री, और ये फिर यहां से क्या आएगा A two one, A two two और ए टू थ्री। तो ये जो आया ऐसा मैट्रिक्स आएगा, ऐसे एलिमेंट आएंगे, तो ये देखेंगे आपका टू बाई थ्री आएगा। अब देखिए कैसे हम <clears throat> निकालेंगे, सिंपल समझिए। यहां पे हमें क्या करना है, आर वन को मल्टीप्लाई करना है सी वन के साथ पहले। तो यानी आप देखेंगे इस रो में जितने एलिमेंट होंगे इस कॉलम में भी उतने एलिमेंट होंगे। जैसे इसमें एलिमेंट कौन है, टू और फाइव, दो एलिमेंट है, एक दो, इसमें कितने, एक दो। तो इसमें पहला एलिमेंट पहले के साथ, दूसरा दूसरे के साथ मल्टीप्लाई होगा और उनको सब मल्टीप्लीकेशन को प्लस करना है। जैसे टू को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन के साथ तो माइनस टू आया, और फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे जीरो के साथ तो आपका जीरो आएगा। तो ये मल्टीप्लीकेशन था, ये वाला आर वन सी वन, यानी आर वन को सी वन से ऐसे मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये एलिमेंट आएगा निकल के ऐड करके ए वन वन, यानी आर वन सी वन को मल्टीप्लाई करके ए वन वन आया। अब हम इसी रो को फिर करेंगे, जब तक कॉलम रहेंगे तब तक करते रहेंगे, पहले से कर दिया, अब इसी रो को दूसरे से करेंगे। तो टू का मल्टीप्लाई किससे होगा, फोर, टू से, तो क्या आएगा फोर, तो यहां लिखेंगे, वो यहां लिखा जाएगा ना आर वन सी टू, तो फोर आ गया, और फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे थ्री के साथ तो कितना आ गया, फिफ्टीन आ गया। ठीक है, अब उसके बाद में फिर आर वन और सी थ्री करेंगे, तो टू का मल्टीप्लाई करेंगे फाइव के साथ, फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे फोर के साथ, तो कितना आ जाएगा टेन, टू फाइव जा टेन और फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो ये आपका ट्वेंटी आ जाएगा। तो ये कर देंगे इस तरीके से। अब इस रो का काम खत्म। इस रो ने आगे के एलिमेंट, मतलब ए की पहली रो ने बी के सारे कॉलम को मल्टीप्लाई कर दिया। अब इसकी सेकंड रो को ले लेंगे। अब ये सेकंड रो में भी दो एलिमेंट है, फोर सेवन, तो इसमें भी देखेंगे दो है, पहले कॉलम में दो, इसमें भी दो, इसमें भी दो, तो फोर किसको मल्टीप्लाई करेगा, माइनस वन को, तो यहाँ पे आएगा माइनस फोर, और ये सेवन करेगा जीरो को, तो क्या हो जाएगा प्लस का जीरो। तो देखिए ये कौन सा एलिमेंट बना, ये हम मल्टीप्लाई कर रहे थे आर टू को सी वन के साथ, तो A R to C one से ए टू वन बनेगा, ये इसकी नंबर टू वन है तो ये टू वन यहाँ आ जाएगा, ये एलिमेंट बन गया। अब क्या करेंगे, इसका फोर का मल्टीप्लाई, अब यानी आर टू को सी टू से करेंगे तो ए टू टू बन जाएगा, तो फोर का मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो एट आ जाएगा, और सेवन का मल्टीप्लाई थ्री से करेंगे तो ट्वेंटी वन आ जाएगा। अब देखिए फिर क्या करेंगे, फोर का मल्टीप्लाई फाइव से करेंगे तो ट्वेंटी आ जाएगा। अब हम are to को सी थ्री से कर रहे हैं और सेवन का मल्टीप्लाई फोर से करेंगे तो ट्वेंटी एट आ जाएगा। तो ये इस तरीके से आया। अब इनको आप सिंपल क्या कर देंगे, ऐड करके लिख देंगे। तो आपको ये अच्छे से समझ आ रहा होगा कि हम मल्टीप्लाई को किस तरीके से करना है। तो देखिए अब जब हम ए बी निकालेंगे तो हमारा ए बी क्या आएगा, इनको ऐड कर दो बस, माइनस टू जीरो तो ये माइनस टू ही आएगा, माइनस फोर जीरो तो ये माइनस फोर आएगा, फोर प्लस फिफ्टीन तो ये नाइनटीन आ जाएगा, और एट प्लस ट्वेंटी वन तो ये ट्वेंटी नाइन आ जाएगा, टेन प्लस ट्वेंटी तो थर्टी आ जाएगा, और ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी एट तो ये आपका फोर्टी एट आ जाएगा। तो देखिए ए बी को मल्टीप्लाई करने से ये आपका मैट्रिक्स बन जाएगा। तो ये आपको मैट्रिक्स का मल्टीप्लीकेशन अच्छे से समझ में आ गया होगा। यहाँ पे फिर समझ लेंगे जो आर वन पहली रो होगी उसको पहले कॉलम से करना है, तो आर वन सी वन से कौन सा एलिमेंट बनेगा, इसका आ, आ, इस रो का नंबर वन है, इस कॉलम का नंबर वन है, तो उससे ए वन वन एलिमेंट बनेगा। आर वन को फिर हम किससे करेंगे, सी टू से, तो आर वन सी टू इसका नंबर क्या है, कॉलम का वन, रो का वन, इसका टू, तो इससे ए वन टू एलिमेंट बनेगा। तो ये चीज आप ध्यान रखेंगे और आपको मल्टीप्लीकेशन समझ आ गया होगा। अब हम इसमें क्या करते हैं, एक एग्जाम्पल और लेते हैं मल्टीप्लीकेशन का, फिर हम एक्सरसाइज को जब करेंगे तो आपको समझ आ जाएँगी चीजें। तो देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, एक एग्जाम्पल और लिया, मान लीजिए हमने ए ले लिया, मान लीजिए हम ए लेते हैं, ए हमने लिया ये, <clears throat> मान लीजिए टू माइनस वन फोर, ठीक है, और बी हमने लिया, मान लीजिए ये लिया टू सेवन थ्री, ठीक है। तो ये आपका एक मैट्रिक्स है, आप देखेंगे, हाँ। तो ए का जो ऑर्डर देखिए क्या है, ए का ऑर्डर होगा हमारा, इसमें तीन रो है ए में, क्योंकि ये कॉलम मैट्रिक्स है तो इसमें एक कॉलम है थ्री बाई वन। अगर इसका देखें तो इसमें क्या है, तीन कॉलम है, एक रो है, ये क्या है, रो मैट्रिक्स है, तो ये है वन बाई थ्री। तो आप देखेंगे इसका जो ऑर्डर है थ्री बाई वन है, इसका ऑर्डर वन बाई थ्री है। अब मैं आपसे पूछूं क्या ए बी पॉसिबल है, तो अब तो आप बताइए, अब इसको बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, नहीं वीडियो काफी <clears throat> लंबा हो जाएगा। तो ए बी पॉसिबल है, तो देखिए ए के कॉलम देखो, पहले के कॉलम कितना है वन, और बी की रो कितना है वन, तो हाँ ए बी पॉसिबल है, क्योंकि इसका जो कॉलम है वो वन है ए का, और बी का रो भी वन है। आप देखेंगे ए का कॉलम वन, बी का रो वन, तो पॉसिबल है। अब मैं आपसे पूछूं क्या बी ए पॉसिबल है, तो आप देखेंगे बी ए में बी के कॉलम देखेंगे तो बी के कॉलम कितने हैं थ्री, तो ए की रो कितना है थ्री, बी की कॉलम थ्री, ए का रो थ्री, तो बी ए पॉसिबल हो जाएगा। तो यहाँ पे बी ए भी पॉसिबल होगा।
समझ में आ गया? ए बी भी होगा बी ए भी होगा। अब देखिए कैसे होगा। अब मान लीजिए हम ए बी करते हैं, तो जब हम ए बी करेंगे तो ए को हमने लिख लिया टू माइनस वन फोर, ठीक है, पहले ए को लिखेंगे, फिर हमने बी को लिख लिया टू सेवन थ्री, ये लिख लिया। अब मल्टीप्लाई करते हैं, तो मैंने क्या बोला था, एक रो को ले लेंगे। अब आप बताओ इसमें कितनी रो है? इसमें तीन रो हैं, जबकि पहली रो है ये, इसमें एक ही एलिमेंट है, तो आपको ऐसा नहीं लगा होगा रो है, लेकिन ये रो है, इसमें केवल एक ही एलिमेंट है टू। इसमें दूसरी रो में कौन एलिमेंट है? Are to में केवल एक ही एलिमेंट है, इसमें भी माइनस वन, और इसमें कौन एलिमेंट है? आर थ्री में वो एलिमेंट है फोर। तो इसमें रो तो तीन है लेकिन एलिमेंट एक एक है, तो ऐसे कंफ्यूज नहीं होना है। अब देखिए इसमें कितनी कॉलम है, इसमें भी तीन कॉलम है, सी वन, सी टू और सी थ्री। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, हर कॉलम में एक ही एलिमेंट है। तो जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आप बताइए क्या करेंगे, आप पहली रो को पहले कॉलम से करेंगे, तो आर वन और सी वन को करेंगे, तो इसका ये एलिमेंट टू टू से हो जाएगा, तो क्या आएगा, फोर आ जाएगा। तो क्या बन जाएगा आपका, ए वन वन बन जाएगा। आर वन सी वन को मल्टीप्लाई करके ए वन वन पहला एलिमेंट बन गया। अब हमें क्या करना है, ये बन गया। अब हमें क्या करना है, इसमें कॉलम, हाँ, तो अब इसमें ये बन गया। अब हमें क्या करना है, आर वन को फिर सी टू से करना है, सेवन से, are to को सी टू से, यानी आर वन सी टू, तो दूसरा एलिमेंट बन जाएगा। इसको हटा दो, बार बार इसको लिखने से ना <clears throat> space नहीं मिलेगा। तो इसका क्या आएगा, फोर्टीन, फिर टू का मल्टीप्लाई थ्री के साथ तो कितना हो जाएगा, सिक्स, ठीक है। अब देखिए माइनस वन का मल्टीप्लाई करेंगे फिर टू के साथ, टू रो को फर्स्ट कॉलम ऐसे करते चले जाएंगे, are to को इसके साथ, तो माइनस वन को टू के साथ तो माइनस टू आएगा, माइनस वन को फिर सेवन के साथ तो माइनस का सेवन आएगा, और माइनस वन को फिर थ्री के साथ तो माइनस थ्री आएगा, फोर को फिर टू के साथ तो एट आएगा, फोर को फिर सेवन के साथ तो ट्वेंटी एट आएगा, फोर को फिर थ्री के साथ तो ट्वेल्व आएगा। तो देखिए ये ए बी, देखिए ए बी पॉसिबल था क्योंकि ये कंडीशन सेटिस्फाई थी। अब मैं आपसे पूछूं ए बी को मल्टीप्लाई करके जो मैट्रिक्स आएगा, ये जो मैट्रिक्स आया ए बी को मल्टीप्लाई करने से उसका ऑर्डर क्या होगा, क्योंकि ए बी हो रहा है तो ए में कितनी रो होंगी, थ्री, और बी में कॉलम कितने हैं, थ्री, तो इसका ऑर्डर थ्री बाई थ्री होगा। तो आप देखेंगे थ्री बाई थ्री ऑर्डर का ये मैट्रिक्स आपको मिला है। अब देखिए अगर आप बी ए करना चाहते हैं, बी ए, बी को ए से मल्टीप्लाई करना चाहते हैं तो बी क्या है यहाँ पे, आप देखेंगे यहाँ पे बी है टू सेवन थ्री, और देखिए यहाँ पे ए क्या है, ए है आपका टू माइनस वन फोर, ये है। अगर जब आप बी ए निकालेंगे तो ये पॉसिबल है। तो देखिए बी ए में जो एलिमेंट्स आएगा, मतलब मैट्रिक्स जो आएगा उसका ऑर्डर क्या होगा, तो बी के रो कितनी है? वन, और एक एक कॉलम कितना है? वन। तो इसका जो बी ए आएगा उसका जो मल्टीप्लिकेशन के बाद होगा वो वन बाई वन का मैट्रिक्स मिलेगा। वन बाई वन का मैट्रिक्स क्या होता है? जिसमें केवल एक ही एलिमेंट होता है। तो यहाँ पे जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए इस रो को, पहली रो को, इसमें एक ही रो है और ये इसमें एक ही कॉलम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये आपका आर वन जब मल्टीप्लाई होगा, ये पहली रो आर वन और किससे मल्टीप्लाई होगा? सी वन से। तो आप बताइए क्या बनेगा? आर वन और सी वन ये मल्टीप्लाई होकर केवल ए वन वन एक ही एलिमेंट बनाएँगे, तो इसमें एक ही एलिमेंट आएगा। तो जब आप बी ए निकालेंगे तो कुछ नहीं करना, बहुत सिंपल है। आप क्या कर दीजिए, टू का मल्टीप्लाई कर देंगे टू के साथ तो फोर आएगा, सेवन का मल्टीप्लाई, ये पूरी रो ऐसे मल्टीप्लाई हो रही है और उसको प्लस करके एक ही एलिमेंट बनेगा, तो माइनस सेवन और थ्री फोर या ट्वेल्व हो गया। तो जब आप इसको करेंगे तो बारह चार सोलह, सोलह में से सेवन जाएगा तो कितना बचेगा? नाइन बचेगा। तो बी ए कितना आ जाएगा आपका? नाइन। तो इसमें एक ये मैट्रिक्स आया जो कि वन बाई वन ऑर्डर का है। तो आप देखेंगे यहाँ पे बी ए बी भी पॉसिबल था और यहाँ पर बी ए भी पॉसिबल था, लेकिन फिर भी दोनों इक्वल नहीं थे। तो जनरली क्या होता है कि जो मैट्रिक्स का जो मल्टीप्ली मल्टीप्लिकेशन होता है वो जनरली कम्यूटेटिव नहीं होता, मतलब उनका प्रोडक्ट ए बी और बी ए इक्वल नहीं आता। तो ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर समझ में आ गया होगा, बेसिक कॉन्सेप्ट इसका आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे। अब देखिए इसमें भी कुछ प्रॉपर्टीज हैं, उनको ध्यान रखेंगे। मैं थोड़ी सी बात बता दूं, इसमें प्रॉपर्टीज क्या है मैट्रिक्स की। प्रॉपर्टीज इसकी ये है कि पहली यही है कि अगर ए बी दो मैट्रिक्स हैं तो ए बी और बी ए ये जनरली इक्वल नहीं होते हैं, ठीक है। दूसरी इसमें क्या है कि ये कम्यूटेटिव नहीं होते, यानी इसको कहेंगे नॉट कम्यूटेटिव, ये कम्यूटेटिव नहीं होते हैं। मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन जनरली कम्यूटेटिव नहीं होता है, कहाँ होता है मैं बताऊँगा अभी। और ए बी सी किया हमने और फिर ए बी सी किया, ठीक है, तो जहाँ भी इक्वलिटी अप्लाइड होगी वहाँ पर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगी। अगर ए बी सी तीन मैट्रिक्स हैं, अगर वेन एवर इक्वलिटी अप्लाई होगी बोथ साइड तो क्या हो जाएगा, ये इक्वल हो जाएगा। तीसरी बात इसमें क्या होती है कि जैसे कोई मैट्रिक्स है ए, और आपने पढ़ा होगा कि आई क्या होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स होता है। आई क्या होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, यानी जैसे वन जीरो जीरो वन, जिसके डायगोनल एलिमेंट सारे मेन डायगोनल के वन होते हैं और बाकी नॉन डायगोनल जीरो होते हैं। अब वो ये टू बाई टू ऑर्डर का हो गया, थ्री बाई थ्री ऑर्डर का भी हो सकता है। तो जैसे one zero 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 one zero और जीरो जीरो वन, इनको आइडेंटिटी मैट्रिक्स बोलते हैं। देखिए वैसे तो जनरली दोनों को हम आई से ही दिखा देते हैं, लेकिन कभी-कभी जो टू बाई टू ऑर्डर का होता है वो आई टू भी लिखा रहता है, थ्री बाई थ्री ऑर्डर के, के लिए आई थ्री भी लिख देते हैं। तो ये जो लिखा रहता है ना आई टू, इट मीन्स यहाँ पे ये टू बाई टू ऑर्डर का है, आई थ्री लिखा हुआ है तो वो थ्री बाई थ्री ऑर्डर का है, ऐसा भी होता है, कहीं जरूरत पड़ती है। तो अब देखिए अगर आप किसी नंबर को किससे मल्टीप्लाई, अगर हम थ्री को मल्टीप्लाई करें किसी नंबर से तो आंसर थ्री आ जाए। माइनस सेवन को हम कितने से मल्टीप्लाई करें कि आंसर माइनस सेवन ही आ जाए। तो आपका बहुत अच्छे से आंसर आएगा कि सर यहाँ पे हम वन से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, थ्री आ जाएगा, माइनस सेवन आ जाएगा, तो हम बहुत छोटी क्लास से पढ़ते आ रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे वन एक ऐसे काम कर रहा है मल्टीप्लीकेशन के लिए कि वो नंबर की आइडेंटिटी को नहीं खराब होने दे रहा है। थ्री है तो थ्री रख रहा है, माइनस सेवन है तो माइनस सेवन ही दे रहा है, यानी इनकी आइडेंटिटी बची रहती है। आइडेंटिटी पहचान minus seven minus seven three तो थ्री आ गया। तो इसलिए वन को हम यहाँ पे, इसलिए मुझे पता नहीं है लेकिन मैं अपने तरीके से बता रहा हूँ फैक्ट क्या है, लेकिन इसलिए हम क्या कहेंगे इसको वन से हम क्या कहेंगे, वन को हम बोल देते हैं एडिटिव, सॉरी मल्टीप्लीकेशन में काम कर रहा है तो मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स बोल देते हैं, सॉरी मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी क्या बोल देते हैं इसको, वन को मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी। नंबर के लिए वन मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी की तरह हो गया। जैसे जीरो क्या होता था एडिटिव आइडेंटिटी, तो वन हो गया मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी। अब देखिए जैसे वन यहां पे काम कर रहा है नंबर के लिए, वो ही आइडेंटिटी जो मैट्रिक्स होते हैं वो काम करते हैं वन का मैट्रिक्स के लिए। जैसे नंबर के लिए जो काम वन कर रहा था मैट्रिक्स में वो काम आइडेंटिटी मैट्रिक्स करते हैं। यानी वो क्या काम करते हैं, जैसे मान लो ए को ये मैट्रिक्स है, अब मान लीजिए ये है two three minus four five. अब आप देखिए ए को आई से मल्टीप्लाई करिए, होगा मल्टीप्लीकेशन, हाँ हो जाएगा। तो जब आप ए को आई से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अभी देखिए हमने क्या किया, ए लिया और आई लिया, तो ए हमने यहाँ पे ले लिया two three minus four five और आई हमने यहाँ पे ले लिया वन जीरो जीरो वन। अब हमने मल्टीप्लाई करके देखा तो देखो आपको ए मिल जाएगा। टू को मल्टीप्लाई करेंगे ऐसे, इसके साथ टू वन जा टू और ये जीरो, तो ये टू ही आएगा। इसको इससे करेंगे तो जीरो और यहाँ पे करेंगे तो माइनस फोर आ जाएगा। जब इसको करेंगे इस रो को इसके साथ तो थ्री और फाइव को करेंगे तो जीरो आ जाएगा और यहाँ पे करेंगे तो जीरो और ये प्लस का फाइव आ जाएगा। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब ए आई निकालेंगे हम तो देखेंगे two three minus four five. तो आप देख रहे हैं कि ए को जब हमने आई से मल्टीप्लाई किया तो हमें वही मैट्रिक्स ए ही मिल गया वापस से। तो यहाँ पे देखिए जैसे हमने थ्री को मल्टीप्लाई किया ना वन से तो हमें थ्री मिल गया। तो जैसे यहाँ पे ए को मल्टीप्लाई किया हमने आई के साथ तो हमें ए ही मिल गया। तो जो काम नंबर में वन कर रहा था वही मल्टीप्लीकेशन में आइडेंटिटी मैट्रिक्स कर रहा था। तो क्या आ जाएगा, ये हमारा इस तरीके से होगा। तो इसमें मैं ये कहना चाह रहा था कि मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी बोलते हैं आइडेंटिटी मैट्रिक्स को। तो क्या होता है इसमें, ए को आई से करिए मल्टीप्लाई या आई को ए से करिए तो बहुत टाइम आंसर आपको ए ही मिलेगा। ये होता है मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, आई को बोलते हैं। अब इसी इतनी प्रॉपर्टीज रहने देंगे इसमें, तो ये आपको समझ आ गया होगा। इसमें एक चीज और है, देखिए <clears throat> जैसे दो नंबर है, जैसे मान लो ए और बी को हमने मल्टीप्लाई किया और उनका आंसर जीरो आ रहा है, तो आप सर्टेन हैं इस बात, ये बात पक्का है कि उनमें से या तो ए या बी कोई जीरो जरूर होगा या दोनों भी हो सकते हैं। लेकिन अगर इनमें से कोई भी नंबर ना ए जीरो है ना बी जीरो है तो आंसर फिर जीरो नहीं आ सकता। ये आप समझ पा रहे हैं अच्छे से, इमेजिन कर लेंगे दिमाग में। लेकिन देखिए अगर ए और बी दो मैट्रिक्स हैं और आप उनको मल्टीप्लाई करेंगे तो अगर इनमें से ए और बी में से कोई एक जीरो मैट्रिक्स है तो इनका आंसर जीरो मैट्रिक्स आएगा, ऑब्वियसली आएगा। लेकिन मैट्रिक्स के केस में ऐसा भी होता है कि ए और बी में से कोई भी जीरो मैट्रिक्स नहीं हो तब भी आंसर जीरो मैट्रिक्स आ सकता है। देखिए नंबर में किसी न, हर, दोनों नंबर में से एक का जीरो होना जरूरी है तभी जीरो रिजल्ट आएगा, लेकिन मैट्रिक्स में दोनों में से किसी का भी जीरो होना जरूरी नहीं है तब भी आंसर जीरो मैट्रिक्स आ सकता है, आता है। ठीक है, हमेशा नहीं आता है लेकिन कुछ कंडीशंस में आ जाता है। लेकिन यहाँ हमेशा ही ऐसा होगा कि जब जीरो होगा तभी जीरो आएगा, नहीं तो जीरो नहीं आ सकता है। तो यहाँ पे हम दो एग्जाम्पल लेते हैं, मान के चलिए मैंने क्या किया, एक एग्जाम्पल लिया, ये मैंने ले लिया zero zero, five minus seven, और मान लीजिए मैंने दूसरा एग्जाम्पल ले लिया बी, वो मैंने ले लिया माइनस एट फाइव और जीरो जीरो, या इसको चलो थ्री कर लीजिए, ठीक है, फाइव भी कर सकते थे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए आप ए बी निकालिए, तो आप ध्यान से देख रहे होंगे कि ये है zero zero five minus seven और बी क्या है आपका minus eight zero three zero. अब इसमें क्या होगा, देखिए मल्टीप्लाई करेंगे तो ए बी का मल्टीप्लाई हो जाएगा क्योंकि इनका कॉलम और रो का सिस्टम जो था वो कंडीशन सही बन रहा है। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए इस रो को इस कॉलम से करेंगे तो जीरो का माइनस एट से होगा, फाइव का जीरो से होगा, तो इनका आंसर यहाँ जीरो ही आएगा। अब देखिए इसका फिर सेकंड रो से करेंगे, फर्स्ट रो का सेकंड कॉलम से करेंगे तो जीरो आएगा, ये भी जीरो आएगा। जीरो को थ्री से करेंगे, फाइव को जीरो से करेंगे तो भी जीरो आएगा। अब देखिए जीरो इस, अब दूसरी रो को ले लेंगे जीरो माइनस सेवन, तो इसके करेंगे तो जीरो को एट से करेंगे जीरो और माइनस सेवन करेंगे तो भी जीरो। ऐसे ही जीरो, अब इसको सेकंड रो, रो को सेकंड कॉलम से करेंगे तो जीरो माइनस सेवन करेंगे यहाँ पे जीरो। तो आप देख रहे थे ए और बी में से कोई भी जीरो मैट्रिक्स नहीं था, लेकिन फिर भी उनका रिजल्ट क्या आ गया, जीरो आ गया। तो ये एमसीक्यूज वगैरह में आपको कंफ्यूज करके कोई ऑप्शन दे सकता है, पूछ सकता है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। एक चीज मैंने आपसे बोली थी कि जो मैट्रिक्स होता है उसका मल्टीप्लीकेशन जनरली कम्यूटेटिव नहीं होता है। मतलब ए बी और बी ए दोनों होने के बावजूद भी वो इक्वल नहीं होते हैं, ऐसा मैंने कहा था। ये जनरली ऐसा होता है। लेकिन अगर ए और बी, ए एंड बी, देखिए ए एंड बी बोथ क्या है, both are diagonal, diagonal matrix हैं, डायगोनल मैट्रिक्सेस हैं of the same order, of the same order. अगर इनमें ए और बी दोनों डायगोनल मैट्रिक्स हैं और दोनों का ऑर्डर सेम है तो हमेशा ऐसा होगा कि दोनों का मल्टीप्लीकेशन ए बी और बी ए ऑलवेज इक्वल ही होता है। ये केवल स्पेशल केस होता है डायगोनल मैट्रिक्स के लिए। अगर डायगोनल मैट्रिक्स हैं तो उनका मल्टीप्लीकेशन कम्यूटेटिव होता है। ये भी ऑप्शन में पूछ सकता है एमसीक्यूज में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। एग्जाम्पल ले लेते हैं, अच्छे से समझ में आ जाएगा। डायगोनल मैट-, डायगोनल मैट्रिक्स क्या होते हैं आपको पता है कि डायगोनल एलिमेंट्स को छोड़कर मेन डायगोनल जो होता है नॉन डायगोनल एलिमेंट यानी जीरो होते हैं। तो जैसे मान लो ये हमने ले लिया थ्री जीरो जीरो फोर, ये एक डायगोनल मैट्रिक्स है। मैंने फिर बी ले लिया माइनस फाइव जीरो जीरो सेवन, ये ले लिया। अब देखिए आप ए बी को करिए, मल्टीप्लीकेशन करिए, तो जब आप ए बी करेंगे तो क्या आएगा थ्री जीरो जीरो फोर। अब इसको मल्टीप्लाई करिए बी के साथ माइनस फाइव जीरो और जीरो सेवन, तो जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आप देखेंगे ए बी क्या आएगा, थ्री का मल्टीप्लाई माइनस फाइव से होगा और इसका जीरो से होगा, तो माइनस फिफ्टीन प्लस जीरो करेंगे तो माइनस फिफ्टीन आएगा। फिर इसका मल्टीप्लीकेशन पहली रो का इस कॉलम से करेंगे तो थ्री का साथ करेंगे जीरो, इसके साथ करेंगे जीरो, तो यहाँ जीरो आएगा। उसके बाद देखिए अब सेकंड रो का मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो जीरो का माइनस फाइव से करेंगे, फोर का जीरो से करेंगे तो ये भी जीरो, ये भी जीरो, तो यहाँ जीरो आएगा। फिर जीरो का जीरो से करेंगे तो जीरो, फोर का फिर सेवन से करेंगे तो ट्वेंटी एट आएगा। तो इनको मल्टीप्लाई करने से ये एक मैट्रिक्स आया। अब आप देखिए बी ए निकालिए, तो बी ए जब आप निकालेंगे <clears throat> तो क्या होगा, minus five zero zero seven, और यहाँ पे हम लिखेंगे थ्री जीरो जीरो फोर। तो जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से करेंगे तो माइनस का फिफ्टीन प्लस जीरो, तो यहाँ पे माइनस फिफ्टीन आएगा। और जब फर्स्ट रो का सेकंड कॉलम से करेंगे तो माइनस फाइव का जीरो, तो जीरो, जीरो का फिर फोर से तो जीरो, तो यहाँ पे जीरो आएगा। अब देखिए माइनस, अब इसका सेक-, सेकंड रो का फर्स्ट कॉलम से करेंगे तो जीरो, इसका करेंगे तो यहाँ पे जीरो। अब देखिए जीरो का जीरो से करेंगे और सेवन का फोर से करेंगे तो ये ट्वेंटी एट आएगा। तो आप देखिए ए बी और बी ए दोनों के आंसर क्या आते हैं, सेम आते हैं। तो अगर डायगोनल मैट्रिक्स होंगे तो मैट्रिक्स का जो मल्टीप्लीकेशन होगा फिर वो कम्यूटेटिव हो जाएगा। ये स्पेशल केस मैट्रिक्स के, डायगोनल मैट्रिक्स के लिए है। तो ये आपको ऑपरेशंस ऑफ मैट्रिक्स में इतना ही कंटेंट्स था, यही मटेरियल था, मैंने आपको डिस्कस कर दिया है।
आई होप आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा। अगर नहीं आ रहा है दोबारा से देखेंगे, फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट्स लिखेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, हमको लाइक करेंगे, मोटिवेशन देंगे, ताकि हम अच्छी मटेरियल लाते रहें और आपका भला करते रहें। Thank you student, thank you for watching. बाकी अच्छे से देखिए सारी चीज़ों को, ठीक है, समझ आती रहेंगी आपको। Thank you for watching students once again. अब हम नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मिलते हैं।